हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो JEE Advanced की Tejas Series के अंदर आपने chemical equilibrium के सारे फंडामेंटल्स को कवर किया और आज मैं इक्विलिब्रियम के सेकंड पार्ट के अंदर आपके आयनिक के सारे फंडामेंटल्स को क्लियर करूंगा। आयनिक एक बहुत आसान, बहुत डिफिकल्ट चैप्टर है। सर ये कैसा स्टेटमेंट है? एक्चुअली इसमें से जो सवाल आते हैं, मैं लेकर आया हूं कुछ एडवांस के सवाल, वन लाइनर सवाल हैं, पर उन सवालों का जो लॉजिक है, जो थीम है, वो इतनी गहरी है, इतनी अंडरस्टैंडिंग, इतनी फिनोमिनल थीम है वो कि आपको आयनिक के सवालों को करने में मजा आएगा। अगर आपकी फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग क्लियर है तो आप आयनिक का कोई भी सवाल फोड़ सकते हैं विदाउट एनी डाउट, ठीक है ना। अब थोड़ा सा इसके अंदर, आयनिक के अंदर ना एप्टीट्यूड चाहिए होता है हम लोगों को कि हाँ भाई खोजना है हमको। किसका एटीट्यूड चाहिए होता है? खोजने का एटीट्यूड चाहिए होता है कि पीएच निकालने के लिए मुझे H प्लस आयन को खोजना आना चाहिए कि H प्लस आयन छुपा कहां पे है। छुपा है पूरा ionic equilibrium के अंदर जो कहानी है वो H प्लस की कहानी है और किसकी कहानी है? पीएच की कहानी है। तो चलिए शुरू करते हैं भाई। पहला जो मैंने फंडामेंटल लिया है आयनिक का, वो लिया है कैलकुलेशन ऑफ पीएच। इसमें मैंने सारे पार्ट्स कवर कर लिए हैं। इसमें मैं बफर भी ले लूंगा, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस भी ले लूंगा, ठीक है ना। इवेंचुअली पूरा आयनिक जो है कैलकुलेशन ऑफ पीएच ही है। हम लोग हमेशा पीएच को ढूंढने की कोशिश करते रहते हैं हर तरह के सवालों के अंदर। तो चलिए पहला सवाल आपके लिए मैं लेता हूं। अच्छा, एक टेबल टाइप सवाल है भाई, आ, मैच करना है अपन को, तो एक एक करके मैं सबके पीएच निकालता जाऊंगा और आपको दिखाता जाऊंगा। तो पहले का मैं निकालता हूं, वन मोलर XOH दे रखा है आपके पास, जिसका पीकेबी हमें क्वेश्चन में गिवन है, पीकेबी हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो क्या आप इसका पीएच निकाल सकते हैं फंडामेंटली? एक वीक एसिड जिसका पीकेबी गिवन हो उसका क्या आप पीएच निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? चलिए निकालना शुरू करते हैं। मैं यहां से निकालना शुरू करता हूं। ए ऑप्शन को ऑब्जर्व करिए आप लोग। XOH है आपके पास, टूटेगा ये X प्लस और OH माइनस के अंदर X और X एट T बराबर T equilibrium पर, ठीक है। अगर मैं यहां से KB की बात करूं तो ये KB कितना हो जाएगा मेरे पास? KB हो जाएगा मेरे पास यहां से वन माइनस एक्स हो जाएगा, KB हो जाएगा मेरे पास x square upon one minus x. अगर मैं यहां से KB निकालूंगा तो कितना आ जाएगा? Ten to the power minus six. और कंसंट्रेशन हमें वन मोलर गिवन थी, ध्यान दीजिएगा कंसंट्रेशन हमें कितनी गिवन थी? वन मोलर गिवन थी। तो वन माइनस एक्स, एक्स और एक्स, केबी कितना है मेरे पास? Ten to the power minus six, x square one minus x. यहां से एक्स सॉल्व करेंगे तो एक्स निकल कर आएगा आपके पास ten to the power minus three molar. X हमारे पास क्या है? क्या कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस है? क्या क्या कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस है क्या? एक्स हमारे पास कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस है, ठीक है, कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस है। तो ये कितनी है? Ten to the power minus three molar. और तो यहां से मेरे पास पीओएच कितना आ जाएगा मेरे पास? थ्री, और पीएच कितना आ जाएगा मेरे पास? इलेवन।
क्या पहला फंडा क्लियर हुआ? तो मेरे पास इसका जो मिल रहा है पीएच है आ, कितना है पीएच मेरे पास 11 और पीओएच कितना है 3, तो ये जो मिल रहा है ए जो मिल रहा है आर से मिल रहा है। सर इसके एक बार आंसर ही तो दिखा दो, कई बार हम क्या होता है ऑप्शन एलिमिनेट करके देख लेते हैं, अरे इसमें ऑप्शंस दिए ही नहीं इसने, चलो कोशिश करते हैं, ठीक है। अगला वाला देखो, इसको निकालो, ये भी बहुत सिंपल है, 0.1 मोलर, इस बार पीके भी दे दिया इसने, 0.1 मोलर हमारे पास क्या है, C six H five N H two है, पीके भी गिवन है क्वेश्चन के अंदर। वीक एसिड, वापस से वीक एसिड कैसे निकालोगे भाई वीक एसिड का, C six sorry weak base N weak acid बोल रहा हूँ, एन एच टू, यहां पर आपके पास आ जाएगा एच टू ओ, ये आपके पास आयोनाइज होगा, बनाएगा C six H five N H three positive और बनाएगा H two O H negative, base, base बनाएगा ना भाई, बेस है ना, एनिलीन है ना शायद ये, ठीक है। तो यहां पर मेरे पास ये बना x, ये बना x, ये t बराबर t equilibrium पर कितना था 0.1 माइनस x, डायरेक्टली t बराबर t equilibrium पर लिख दिया मैंने। अब मैं यहां से अगर kb लिखूंगा मेरे बच्चों, यहां से अगर मैं kb लिखूंगा तो kb कितना आएगा मेरे पास, kb आएगा मेरे पास कितना आ जाएगा ये x स्क्वायर और 0.1 माइनस एक्स। kb मुझे पता है, pkb मुझे पता है कितना दे रखा है, pkb, pkb मुझे दे रखा है मेरे पास, pkb मुझे दे रखा है 7, तो यहां से kb निकल कर आ जाएगा, kb कितना आ जाएगा 10 to the power minus seven which is equals to x square 0.1 minus x। यहां से x सॉल्व करोगे तो x निकल कर आएगा आपके पास 10 to the power minus four, और x ही क्या है मेरे पास, OH माइनस की कंसंट्रेशन है, x क्या है मेरे पास, कंसंट्रेशन ऑफ OH माइनस है, तो यहां से मेरे पास pOH कितना निकल कर आ जाएगा, pOH निकल कर आ जाएगा मेरे पास 4, और pH कितना निकल कर आ जाएगा मेरे पास 10, ठीक है। तो ये वाला जो मेरे मिलेगा pH, आ, इसमें P से तो मिलेगा नहीं, Q से भी नहीं मिलेगा, R से भी नहीं मिलेगा, ये मिलेगा S से। किससे मिलेगा, S से। अगला वाला देखो, at equivalence point when 10 ml 0.1 molar BOH is titrated with 20 0.025 molar HCl, KB हमें बताना है, हमें क्या बताना है, KB बताना है। तो चलिए भाई इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। सी पॉइंट यहीं लिख देता हूं, हमारे पास BOH है, हमारे पास HCl है, इसका हम लोग आ, ये हमारे पास BCl बन जाएगा और हमारे पास H2 बन जाएगा। अगर मैं देखूंगा बच्चों इसका, तो इसका जो कंसंट्रेशन दे रखा है कितना दे रखा है, 1 मिलीमोल दे रखा है क्या, 1 मिलीमोल दे रखा है क्या, 1 मिलीमोल दे रखा है। इसका भी आप निकाल सकते हैं इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट से, आ, इसके इक्विवेलेंट बराबर इसके इक्विवेलेंट, तो HCl का वॉल्यूम कितना आ जाएगा 1 upon zero point zero two five HCl का वॉल्यूम, तो HCl का वॉल्यूम हमारे पास कितना आ जाएगा 40, 40 इंटू zero point zero two five, यहां भी 1 मिलीमोल आ जाएगा क्या, यहां भी वन मिली मोल आ जाएगा क्या मेरे पास, यहां भी वन मिली मोल आ जाएगा टी बराबर जीरो पर, टी बराबर जीरो पर है, टी बराबर टी इक्विलिब्रियम पर, ये तो खत्म हो जाएंगे सारे सारे। ये मेरे पास वन मिली मोल आ जाएगा। सॉल्ट की कंसंट्रेशन मेरे पास कितनी आ जाएगी बच्चों, सॉल्ट की कंसंट्रेशन मेरे पास, सॉल्ट का जो मोल आ गया मेरे पास इतना आ गया, ठीक है, और मेरे पास सॉल्ट का वॉल्यूम कितना है, सॉल्ट का टोटल वॉल्यूम कितना है, total volume ten M L plus forty M L of H C L, तो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट कितनी आ गई मेरे पास, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट कितनी आ गई मेरे पास, वन बाई फिफ्टी आ गई क्या, वन बाई फिफ्टी आ गई है, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट आ गई क्या, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट आ गई है मेरे पास। तो क्या मैं डायरेक्टली फॉर्मूला निकाल दूं, डायरेक्टली फॉर्मूला बता दूं, pH is equals to seven minus one by two P K B plus log C, और यहां से कितना आ जाएगा सेवन माइनस लॉग कितना है बारह प्लस जीरो पॉइंट जीरो टू, तो यहां से आ जाएगा मेरे पास seven minus one by two twelve plus log zero point zero two, ये आ जाएगा यहां से। तो यहां से मैं सॉल्व करूंगा तो seven minus twelve log zero point zero two को मैं लिख सकता हूं वन बाई फिफ्टी है ना, two ten to the power minus ten, तो यहां से मेरे पास जो निकल कर पीएच आता है वो निकल कर आता है वन पॉइंट एट। सॉल्व कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये जो मेरा मिलेगा ये मिलेगा मेरे पास किससे, ये मिलेगा मेरे पास क्यू से, क्यू से मिलेगा, ठीक है ना। अब यहां पर मेरे पास पीएच ज्यादा है तो मेरे पास ये मिल जाएगा पी से भी, ठीक है ना, H प्लस की कंसेंट्रेशन ज्यादा है, H प्लस की कंसेंट्रेशन ज्यादा है यहाँ पर। अब ये देखो, ये वाला देखो, 0.1 molar HCl is used to dissolve in distilled water then we, अब देखो 0.1 मोल आपने HCl डिसॉल्व किया, क्वेश्चन को पढ़ लो एक बार ढंग से, क्वेश्चन की फीलिंग ले लो। 0.1 मोल आपने डिसॉल्व किया है तो 0.1 मोल पूरी तरह से टूट गया होगा, HCl being in strong electrolyte, तो concentration of H plus ion चाहे V इंफिनिटी हो कितनी रहने वाली है, कितनी रहने वाली है, H प्लस की कंसंट्रेशन कितनी रहने वाली है, 0.1 ही रहने वाली है ना। तो हमारे पास जो पीएच निकल कर आएगा वो पीएच कितना निकल कर आएगा, पीएच निकल कर आएगा मेरे पास वन, तो ये टी से मिलेगा और इसमें भी H प्लस की कंसंट्रेशन ज्यादा रहेगी तो ये पी से भी मिल जाएगा। तो क्या मेरी बात समझ में आती है आप लोगों को, ये देख लो, चेक कर लेना आप लोग, ठीक है ना, टी से भी मिल जाएगा। ये आपके पास आंसर निकल कर आ रहा है। क्या फंडामेंटल बातें क्लियर है? पीएच की फंडामेंटल बातें मैंने आपको समझाई है, बेसिक से स्टार्ट किया है बिल्कुल। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर दे रखा है, क्वेश्चन को सॉल्व करिए। एक C H three N H two है, जीरो पॉइंट वन मोलर जिसका केबी हमें गिवन है, रिएक्ट करता है zero point zero eight mole H C L से, डाइल्यूट करा है जिसको हमने वन लीटर तक, रिजल्टिंग हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन आपको बतानी है, ठीक है ना। सारी कहानी H प्लस की है, जिद्दी होने की कहानी है, ठीक है। H प्लस को पकड़ना आना चाहिए आप लोगों को। चलिए शुरू करते हैं भाई। C H three N H two हमारे पास HCl से रिएक्ट कर रहा है, ये बना रहा है हमारे पास क्या, C H three N H three positive और Cl नेगेटिव सॉल्ट। अब यहां पर अगर मैं इसका बात करूं T बराबर जीरो पर, T बराबर जीरो पर बात करूं तो ये कितना है जीरो पॉइंट वन, ये कितना है जीरो पॉइंट जीरो एट, ठीक है, ये जीरो पॉइंट जीरो एट, तो ये तो मेरा एल आर है, तो टी बराबर टी इक्विलिब्रियम पर क्या होगा, 0.1 माइनस 0.08, ये तो खत्म हो जाएगा, ये कितना बनेगा 0.08, ये कितना आ जाएगा 0.02। तो ये देखो एक वीक बेस प्रेजेंट है और वीक बेस का सॉल्ट स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ प्रेजेंट है, तो ये कौन से टाइप का बफर दिख रहा है आप लोगों को? क्या ये बेसिक बफर दिख रहा है क्या? क्या ये बेसिक बफर दिख रहा है आप लोगों को? अरे यार बोलो हाँ या ना तो बोलो, क्या ये बेसिक बफर दिख रहा है क्या भाई? क्या ये बेसिक बफर दिख रहा है? अरे हाँ या ना तो बोल दो प्लीज। क्या ये बेसिक बफर दिख रहा है? हाँ बिल्कुल बेसिक बफर दिख रहा है सर, हमें बेसिक बफर आइडेंटिफाई करना आता है, बहुत बढ़िया आता है। तो, तो फॉर्मूला आता है क्या, हेंडरसन इक्वेशन आती है क्या? तो पीओएच इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा भाई, PKB प्लस लॉग सॉल्ट का कंसंट्रेशन अपॉन बेस का कंसंट्रेशन। यही फॉर्मूला था कि फॉर्मूला भी भूल चुके हो, ठीक है। पीओएच हमारे पास कितना आ जाएगा भाई, पीओएच निकालते हैं, पीओएच आ जाएगा मेरे पास pOH is equals to PKB, PKB कितना है भाई, four minus log five, four minus log five plus log four, zero point zero eight upon zero point zero two, और इसको 14 में से माइनस कर देते हैं हम लोग, इसको डायरेक्ट ही 14 में से दोनों तरफ घटा देते हैं, 14 माइनस इधर भी 14 माइनस कर देते हैं, कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा मेरे पास पीएच, यहां लिख दूं तो पीएच आ जाएगा मेरे पास कितना, fourteen minus four ten plus log five log four, तो यह हमारे पास कितना आ जाएगा ten plus log five by four, ठीक है। यहां से पीएच मेरे पास निकल कर आएगा 10.097, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। तो यहां से मुझे 10.097 लाना है तो 11 माइनस समथिंग होना चाहिए, 11 माइनस समथिंग होना चाहिए, तो 11 माइनस कितना जाऊं मैं, 0.97 तक लाना है, तो 11 माइनस पॉइंट नाइन के अप्रॉक्स घटा दूं, 0.9 के अप्रॉक्स घटा दूं, 0.9 के आसपास का नंबर घटा दूं, तो 11 माइनस अगर मैं लॉग 8 कर देता हूं, 11 माइनस अगर मैं लॉग 8 कर देता हूं तो मेरे पास ये वैल्यू निकल कर आ रही है अप्रोक्सीमेटली। तो मेरे पास जो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, बी आ जाएगी। JEE Advanced 2005 का सवाल है, फंडामेंटल सवाल था, सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड सवाल था और कुछ भी नहीं पूछा था, सीधा फॉर्मूला लगाना था, आंसर लाना था। सर क्या ऐसे ही सवाल आते हैं? JEE Advanced 2023 में भी ऐसा एक सवाल आया है, दिखाता हूं, दिमाग चलाना था। अगला सवाल देखिए, सवाल को पढ़ लीजिए, डरावना सवाल लग रहा है? बिल्कुल डरावना नहीं है, सवाल को पढ़िए, सवाल को समझिए। क्या कह रहा है सवाल? Dilution process different aqueous solution with water are given in list 1। ठीक है सर, ठीक है, लिस्ट 1 में दे दिया हमको, पूरी बात खत्म कर दी इसने। The effect of dilution of solution on H plus are given on list 2, बिल्कुल ठीक बात है सर, डाइल्यूशन की बात है, इफेक्ट क्या होगा वो वहां दे रहा है। Degree of dissociation of alpha weak acid and weak base is less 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 than 1, बिल्कुल इग्नोर कर सकते हैं, और डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस को भी हम इग्नोर कर सकते हैं। Represent the concentration of H plus ion, ठीक है सर, दोनों बातें समझ में आती है कि नेग्लिजिबल, ठीक है। अब क्या पूछा है इसने कि क्या इफेक्ट आएगा, लिस्ट दे रखी है हमको, ठीक है। तो पहला वाला देखिए अगर हम, तो पहला वाला 10 M L zero point one molar एनएओएच। चलो एक एक करके देख ही लेते हैं सबको, एक एक करके देख लेते हैं सबको। P 10 ml 0.1 molar NaOH plus 20 ml 0.1 molar, 20 ml 0.1 molar क्या है हमारे पास? एसिटिक एसिड। ये तो मुझे बफर दिख रहा है, कितने लोगों को क्लियरली बफर दिख रहा है? बफर विद मैक्सिमम कैपेसिटी कितने लोगों को दिख रहा है? ये बफर विद मैक्सिमम कैपेसिटी दिख रहा है क्या? अरे बोलो दिख रहा है क्या? NaOH हमारे ये रहा, ये रहा CH3COH, रिएक्शन करा लो भाई, ये बनेगा आपके पास CH3COONa plus H2O, ये तो LR हो जाएगा। ये कितना है? वन मिलीमोल, वन मिलीमोल, ये भी मेरे पास कितना है? ये टू मिलीमोल है। T बराबर जीरो पर, T बराबर T इक्विलिब्रियम पर भाई ये तो खत्म हो जाएगा, ये वन मिलीमोल बचेगा, ये वन मिलीमोल बनेगा। तो ये तो मेरे पास क्या है? बफर है। बफर क्या है? ये बफर है, बफर है। क्या है ये? बफर है। बफर सोल्यूशन है तो डाइल्यूशन का कोई इफेक्ट नहीं आएगा। और बफर विद मैक्सिमम कैपेसिटी है, इस बफर की कैपेसिटी क्या है? मैक्सिमम कैपेसिटी है। आगे मैं बफर कैपेसिटी पर पूरा डिटेल डिस्कशन करूंगा, पर इस बफर की कैपेसिटी क्या है? जहां पर हमारे पास सॉल्ट और एसिड की कंसंट्रेशन बराबर हो जाती है वहां पर हमारे पास बफर की कैपेसिटी मैक्सिमम हो जाती है, ये पता होना चाहिए। चलो ठीक है, तो ये हमारे पास कोई इफेक्ट नहीं आएगा डाइल्यूशन का, डाइल्यूटेड का, ठीक है, कोई इफेक्ट नहीं आएगा। डाइल्यूटेड सिक्सटी टाइम बफर है तो कोई इफेक्ट नहीं आएगा, तो कोई इफेक्ट नहीं आएगा तो the value of H plus doesn't change on dilution. P जो है मेरे पास वन से मिलेगा। अब देखो ऑप्शंस को ऑब्जर्व करो तुम लोग, P मेरे पास वन से मिल रहा है तो ये ऑप्शन तो कतई नहीं हो सकता और ये ऑप्शन तो कतई नहीं हो सकता, ठीक है। अगला वाला अगर मैं देखूं, अगला वाला अगर मैं देखूं 20 ml of 0.1 molar NaOH, 20 ml of 0.1 molar acetic acid, ये तो हाइड्रोलिसिस दिख रहा है क्लियरली। Q को ऑब्जर्व करो, 20 ml 0.1 molar acetic acid और 20 ml 0.1 मोलर क्या है मेरे पास? 20 ml 0.1 मोलर मेरे पास क्या है? एसिटिक एसिड है। अरे है ना भाई, हाइड्रोलिसिस दिख रहा है ना, इक्वल कंसंट्रेशन है एसिटिक एसिड और NaOH है, सॉरी एसिटिक एसिड तो लिख दिया। तो यहां पर मेरे पास क्या है? हाइड्रोलिसिस है क्लियरली, NaOH मेरे पास देखो CH3 COH देखो, KH तो चेंज होता नहीं है हमारे पास, तो यहां पर क्या बन जाएगा? ये ये बन जाएगा मेरे पास CH3CONA कंप्लीटली, इसके अंदर क्या बनेगा? CH3COONa।
C H three C O O N A plus H two, और ये कितना बन जाएगा, डायरेक्ट लिख दूं टू मिलीमोल, टू मिलीमोल, तो मिल जाएगा मेरे पास टू मिलीमोल। अब देखो कैसे चेंज होगा ये, ये टी बराबर डायरेक्ट टी इक्विलिब्रियम पर लिख दिया मैंने, ठीक है। अब ये चेंज कैसे होगा ध्यान से देखना, चेंज कैसे होगा। अब यही सिर्फ सोल्यूशन के अंदर सिर्फ यही बचा है, इस सोल्यूशन के अंदर मेरे पास इसका हाइड्रोलिसिस जब होगा, इसका हाइड्रोलिसिस जब होगा तो C H three C O O N A H two O से रिएक्ट करेगा मेरे पास, मेरे पास बनाएगा ये C H three C O H और O H negative, O H negative, O H negative बनाएगा। तो मेरे पास अगर मैं बात करूं इसका कंसंट्रेशन डायरेक्टली ले लेता हूं सीधे सीधे, अब एक्स और एक्स और इनिशियल बात करता हूं, इनिशियल कंसंट्रेशन मेरे पास कितना था C H three C O N A का, सॉल्ट का इनिशियल कंसंट्रेशन मेरे पास कितना था ओल्ड वाले का, वो था टू बाई फोर्टी। अब न्यू वाले का कितना है, न्यू वाले का कितना है भाई फटाफट बताओ, क्या वो टू बाई एट्टी है, क्या वो टू बाई एट्टी है? एट्टी एम एल से डाइल्यूट किया, देखो एट्टी एम एल से डाइल्यूट किया है, टू बाई एट्टी है। तो जरा वैल्यूज को पुट करिए, तो वैल्यूज को पुट करिए तो जरा यहां पर मैं अगर रखता हूं के एच एक्स स्क्वायर, इग्नोर कर सकते हैं अपन, डायरेक्टली वैल्यूज को रख सकते हैं या फिर दोनों की वैल्यूज को बराबर करके रख लिया जाए। यहां पर इसको ऐसे लिख देते हैं K H is equals to O H minus का स्क्वायर, और पुरानी वाली कंसंट्रेशन मेरे पास है ये ओल्ड वाली, ये ओल्ड के लिए लिख रहा हूं, ओल्ड के लिए ये मेरे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास आ, कितना टू बाई फोर्टी, और यहां से मेरे पास कितना आ जाएगा ओ एच माइनस न्यू का स्क्वायर, ये कितना आ जाएगा टू बाई एट्टी। तो ये तो देखो कितना हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा ऊपर और ये रूट टू आ जाएगा ऊपर। तो यहां से मेरे पास कितना आ रहा है, थोड़ा आगे लिख दिया जाए क्या, थोड़ा सा आगे लिख दिया जाए, सेम अगला वाला भी सेम है, तो अगला वाला तुम्हें खुद करना है, ये वाला मैं बता रहा हूं, ठीक है। आ, ये देखो के एच हमारे पास आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा मेरे पास टू बाई फोर्टी, ऊपर गया फोर्टी एट्टी, एट्टी बना तो यहां पर मेरे पास आ जाएगा, इसको इधर लिख देते हैं साइड में, यहां पर मेरे पास आ जाएगा O H minus old, O H minus का स्क्वायर ओल्ड का इज इक्वल्स टू, यहां पर मेरे पास आएगा root two, root two, sorry root two क्यों आएगा भाई जब मैंने स्क्वायर हटाया ही नहीं है तो, two two O H minus new का स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से मेरे पास ओ एच माइनस ओल्ड कितना आ जाएगा भाई, ये आ जाएगा मेरे पास root two O H minus new तो यहाँ से ही मेरे पास H plus के कंसंट्रेशन की बात करूँगा तो H plus old कितना आ जाएगा भाई, H plus old कितना आ जाएगा मेरे पास, वो आ जाएगा root two H plus new, ठीक है। चलो थोड़ा देखते हैं इसको, आ, क्या बोल रहा है ये, ये मेरे पास बोल रहा है कि the value of H plus change कर जाएगी हमारे पास किससे, रूट टू से चेंज कर गई, तो Q जो मेरा मिल जाएगा वो किससे मिल जाएगा, Q जो मेरा मिल जाएगा वो फाइव से मिल जाएगा, Q जो मेरा है फाइव से मिल जाएगा। तो देखो आंसर तो आ जाएगा डी, आंसर तो आ जाएगा डी। ये वाला तुम खुद सॉल्व करोगे, ठीक है, यहाँ वन बाय रूट से वन बाय रूट टू से चेंज करेगा, खुद सॉल्व करोगे। एक इस टाइप का मैं सवाल करा चुका हूं, देखो इस टाइप का सोल्यूशन मैं करा चुका हूं, ठीक है, सेम टाइप है, सेम खुद करना है, ठीक है। अगला वाला देखो भाई, 10 ml saturated solution of NiOH in equilibrium with excess solid of NiOH whole twice diluted with 20 ml, ठीक है ना, सॉलिड ना आपके पास NiOH present है, तो देखो यहां पर क्या है, ये हमारे पास NiOH है, NiOH है, ये मेरे पास Ni plus two है और टू OH माइनस में टूट रहा है, तो ये मेरे पास क्या है, एक सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रिया है, एक इक्विलिब्रिया एस्टैब्लिश है, तो यहां पर नो इफेक्ट ऑफ डाइल्यूशन, क्या आ जाएगा भाई, नो इफेक्ट आ जाएगा आपके पास डाइल्यूशन का, नो इफेक्ट ऑन डाइल्यूशन, ठीक है ना। तो S भी मेरे पास किससे मिल जाएगा, वन से मिल जाएगा, कोई इफेक्ट नहीं है, कोई H plus की कंसंट्रेशन में चेंज नहीं आएगा, ठीक है ना, कोई H plus की कंसंट्रेशन में मेरे पास चेंज नहीं आएगा। फंडामेंटल सवाल था, 18 का सवाल था, JEE Advanced 2018 का सवाल था, इजीली आप सॉल्व कर सकते थे इस सवाल को, बहुत आसान सवाल था, कोई डिफिकल्ट सवाल था क्या, कोई डिफिकल्ट सवाल था क्या मुझे बताओ, सोचना बस था, दिमाग लगाना था तो आप इस सवाल को सॉल्व कर लेते। अगला सवाल देखिए भाई, अगला सवाल देखिए, सर कह रहे हो दिमाग ही लगाना था, वो होता तो हम लोग आईआईटी नहीं होते। चलिए होंगे, जरूर होंगे, दिमाग लगाना सीखेंगे आप लोग। चलिए अगला सवाल देखिए आप लोग, पूछा है 2.5 ml of 2 बटा 5 mono molar weak acid monoacidic base हमारे पास है, ठीक है ना, मोनोएसिडिक बेस है भाई हमारे पास, जिसका केबी हमें गिवन है क्वेश्चन के अंदर, is titrated with 2.5 2 by 15 molar of HCl in water, the concentration of H plus ion at equivalence point. तो हम लोग H plus का वॉल्यूम, HCl का वॉल्यूम यूज निकाल देंगे पहले, HCl used in titration कितना आ जाएगा भाई, ये, ये आ जाएगा मेरे पास टू बाई फाइव। ध्यान से सुनना बात को भाई, ठीक है ना, टाइट्रेशन से आप लोग वॉल्यूम निकाल लें, निकाल लीजिए भाई, निकाल लीजिए फटाफट निकाल लीजिए। टू पॉइंट इंटू कितना आ जाएगा ये टू बाई फाइव, यहां से मेरे पास वॉल्यूम we two by fifteen, यहां से वॉल्यूम निकालूंगा तो वॉल्यूम मेरे पास कितना निकल कर आ रहा है, सेवन बाई फिफ्टीन एम एल निकल कर आ रहा है। HCl का वॉल्यूम यूज्ड, HCl का वॉल्यूम यूज निकल कर आ गया मेरे पास। तो क्या मैं अब कंसंट्रेशन डायरेक्ट लिख सकता हूं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ भाई BOH है मेरे पास वो बेस, और यहाँ पर ये HCl से रिएक्ट कर रहा है, बना रहा है BCl, और बना रहा है मेरे पास क्या, H2, ठीक है, ये बना रहा है मेरे पास। अब मेरे पास कंसंट्रेशन कितनी है, सॉल्ट की कंसंट्रेशन कितनी है मेरे पास। अगर मैं सॉल्ट की कंसंट्रेशन में जाऊंगा, सॉल्ट की कंसंट्रेशन में जाऊंगा तो मेरे पास कितने पहले मोल बन रहे हैं वो देख लेता हूं। तो मेरे पास बन रहा है ये टू बाई फाइव, ये हो जाएगा मेरे पास कितना, पांच गया, zero point five, zero point five into two, one millimole, one millimole, one millimole मेरे पास बन रहा है। और टोटल वॉल्यूम कितना है मेरे पास, seven by five plus ten, तो ये मेरे पास बन रहा है जीरो पॉइंट वन मिलीमोल। क्या आप लोगों को भी दिख रहा है क्या? चलो दिखा देते हैं। टी बराबर जीरो पर मैं देखूं तो ये आ जाएगा मेरे पास two by five into two by fifteen, यहाँ पर मेरे पास कितना आ जाएगा two by fifteen into seven point five, तो यहाँ पर दोनों ही एल आर हैं, दोनों ही एल आर हैं, ये टू बाई फाइव है भाई, ठीक है, दोनों ही क्या है, एल आर है, ठीक है, दोनों ही एल आर है मेरे पास। तो ये मेरे पास बन जाएगा, आ, ये कट जाएगा zero point five into two, zero point one, zero point one, zero point one millimole मेरे पास बनेगा, zero point five into two, तो वन मिलीमोल बनेगा यहाँ पर, और वन मिलीमोल मेरे पास यहाँ पर बनेगा, वन मिलीमोल, ठीक है, ये हट जाएंगे टी बराबर टी, ठीक है, वन मिलीमोल बना। टोटल वॉल्यूम कितना है पर, टोटल वॉल्यूम है seven by five plus two by five यानी टेन। तो यहां से मेरे पास बीसीएल का कंसंट्रेशन कितना आ गया भाई, बीसीएल का कंसंट्रेशन कितना आ गया मेरे पास, zero point one, zero point one आ गया क्या बीसीएल का कंसंट्रेशन। बीसीएल का कंसंट्रेशन आ गया है तो आप डायरेक्ट अब निकाल सकते हैं, सॉल्ट का कंसंट्रेशन आ गया है तो यहां पर निकाल देता हूं इसको, K H is equals to X square upon zero point one minus X, यही होगा, यही होगा ना भाई, C H square upon zero point one minus H, K H को लिखते हैं ना अपन, एक्स के टर्म्स में नहीं लिखूं, चलो ऐसे लिख देते हैं फिर, C H square one minus H, यही लिखते हैं, यही लिखते हैं भाई। तो यहां से के एच कितना आ जाएगा, ten to the power minus two, C कितना है निकाला है मैंने zero point one, H square one minus H, H यहां से निकल कर आएगा आपके पास जीरो पॉइंट टू सेवन, ठीक है, सॉल्व कर लीजिएगा, नेग्लिजिबल नहीं आएगा, H is not negligible here, यही आईआईटी का खेल था, H is not negligible here, ठीक है ना, आईआईटी का खेल यही था, हम लोग एच को इग्नोर कर देते हैं, एच को भूल जाते हैं, जबकि हमें हर मोड़ पर नेग्लिजिबिलिटी या अप्रोक्सीमेशन को चेक करना है। चार नंबर का सवाल है तुम्हारे, ठीक है, कॉन्सेप्ट आते हुए भी अगर तुमने गलत अप्रोक्सीमेशन ले लिया तो सवाल गलत हो जाएगा। तो यहां से अगर मैं H plus की कंसंट्रेशन की बात करूंगा तो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा सी एच, तो यहां से आ जाएगा मेरे पास zero point one into zero point two seven, तो ये मेरे पास आ जाएगा कितना, two point seven into ten to the power minus two.
ठीक है, ये रहा फंडा, पढ़ लो, समझ लो, देख लो, ठीक है, कोई डिफिकल्ट सवाल नहीं है ये, पर हमें अप्रॉक्सीमेशंस को चेक करना है, भूलना नहीं है कि अप्रॉक्सीमेशंस होते हैं, इनको नहीं भूलना है, ठीक है। चलिए ठीक है भाई, डी आंसर हमारे पास आ जाएगा। JEE Advanced 2008 का सवाल था, ठीक है, वही निकाला है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं भैया, क्या कह रहा है अगला सवाल। A solution is prepared by mixing of 0.01 molar H2CO3, NaHCO3, Na2CO3 and NaOH। चलो ये H2CO3 है, 0.01 मोल। हमारे पास क्या है, अभी तुम चौंकने वाले हो, you will be shocked. 0.01 mole. Sir shocked होने वाले हैं, ऐसे कैसे शॉक्ड होने वाले हैं? अभी शॉक्ड हो जाओगे, अभी शॉक्ड हो जाओगे। 0.01, और यहां पर भी मेरे पास क्या है, NaOH भी 0.01। H2CO3 और NaOH will be reacting, acid base reaction होगी हमारे पास। क्या बनेगा हमारे पास, H2CO3 react करेगा NaOH के साथ, बनाएगा मेरे पास NaHCO3 और बनाएगा H2। T बराबर जीरो पर मेरे पास ये कितना है, 0.01, 0.01 डैश डैश। T बराबर T equilibrium पर कितना आ जाएगा, ये खत्म हो जाएगा पूरी तरह से, 0.01 बन जाएगा। तो यानी अब मेरे पास, यानी अब मेरे पास क्या है बच्चों, यानी अब मेरे पास क्या है, 0.01 मोल NaHCO3 के ज्यादा है सोल्यूशन के अंदर। तो सोल्यूशन के अंदर देखो CO3 2 माइनस है और HCO3 माइनस है, क्या सोल्यूशन के अंदर बफर नहीं बन गया ये? सोल्यूशन के अंदर बफर नहीं बन गया ये, सोल्यूशन के अंदर बफर नहीं बन गया ये, सोल्यूशन के अंदर बफर बन गया है। तो फंडामेंटली पीएच हम लोग यहीं से निकाल लेंगे, पीएच इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, pKa2। ध्यान दीजिएगा HCO3 क्या है हमारे पास, HCO3 माइनस है, ये आपके पास कहां जा सकता है, H2CO3 में जा सकता है, और ये कहां जा सकता है आपके पास, CO3 2 माइनस में जा सकता है, ठीक है ना। तो हम लोग आयोनाइजेशन, एसिड का आयोनाइजेशन यूज कर रहे हैं, HCO3 माइनस मेरे पास टूट रहा है H प्लस और CO3 2 माइनस के अंदर एम्फीप्रोटिक स्पीसीज है ये, ठीक है ना, एम्फीप्रोटिक स्पीसीज है, ठीक है। H प्लस और CO3 2 माइनस के अंदर तो कौन सा K आएगा भाई, K2 आएगा। pKa2 प्लस लॉग क्या आ जाएगा मेरे पास, सॉल्ट, सॉल्ट कितना है मेरे पास, CO3 2 माइनस अपॉन एसिड कितना है मेरे पास, HCO3 माइनस. तो pKa2 कितना है भाई, pKa2 है मेरे पास 10.32, 10.32 प्लस लॉग CO three two minus का कंसेंट्रेशन कितना है भाई? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और यहाँ से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये कितना आ जाएगा? Ten point three two minus log one by two plus log one by two, sorry, तो यहाँ से माइनस लॉग वन बाई टू हो जाएगा, ten point three two minus log two, तो ज़ीरो पॉइंट थ्री, तो लगभग टेन पॉइंट ज़ीरो टू के आसपास ये आ रहा है। नियरेस्ट इंटीजर पूछा गया था, तो यहाँ पर हमारे पास जो आंसर आ जाएगा, एग्जैक्ट आंसर लिख सकते हो या नियरेस्ट इंटीजर लिख सकते हो। कब का सवाल है देख लो, सवाल कब का है देख लो और महसूस करो कि इक्विलिब्रियम की फीलिंग्स क्या है। सवाल है आपके पास JEE Advanced 2022 का। इक्विलिब्रियम, ionic equilibrium की फीलिंग को महसूस करो कि 2022 के अंदर एक लाइन दो लाइन का सवाल, दो लाइन दो लाइन का सवाल मैक्सिमम। अरे सॉल्युबिलिटी का सवाल भी एक दो लाइन का था यार, ऐसे ही सवाल आते हैं। फंडामेंटल थिंकिंग तुम्हारी आयनिक के अंदर वो टेस्ट करना चाहता है, क्या तुम्हारी फंडामेंटल थिंकिंग क्लियर है तो तुम आयनिक का कोई भी सवाल फोड़ सकते हो। फंडामेंटल अगर नहीं क्लियर है, अगर जानते ही नहीं हो कि बेसिक कहां से शुरुआत होती है, तो आप आयनिक का कोई सवाल नहीं सॉल्व कर पाओगे, एडवांस का तो स्पेशली नहीं कर पाओगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं भाई। द अमीनो एसिड ग्लाइसिन दे रखा है भाई, ग्लाइसिन दे रखा है। अब ग्लाइसिन बायोमोलिक्यूल सभी लोगों ने पढ़ लिया होगा। तो एक सवाल मैं तुमसे पूछता हूं, एक सवाल मैं तुमसे पूछता हूं, तो मुझे बताओ ग्लाइसिन एक एसेंशियल अमीनो एसिड है कि नहीं, कमेंट सेक्शन में बताओ। पूछा जा चुका है मेंस के अंदर, ठीक है ना। Basic because NH2 group, acidic because of COH group. By a process of equivalent to base dissociation, glycine can also acquire additional proton from इससे, ये species positive species NH3CH2 COH. The resulting cation may be considered to be a diprotic acid. इस cation को हम लोग diprotic acid मान सकते हैं। One proton from COH group and one proton from NH group, NH3 group हम लोग लॉस्ट कर सकते हैं NH3 positive group में से। PK values for the process given है, ठीक है ना, कि COH से जब लॉस होगा तो कितना होगा और NH3 positive से जब लॉस होगा तो कितना होगा। For a 0.01 molar solution of neutral glycine, अब ध्यान देना न्यूट्रल ग्लाइसिन की बात कर रहा है ये, न्यूट्रल ग्लाइसिन की बात कर रहा है, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव सेम होगा उसके ऊपर, सेम चार्ज होगा उसके ऊपर, पॉजिटिव भी एक होगा तो नेगेटिव भी एक होगा। पूछा क्या है, पूछा है pH, percentage of glycine in cationic form, pOH, P, anionic form के अंदर परसेंटेज ग्लाइसिन। चलिए भाई शुरू करते हैं। ग्लाइसिन का एक जो फॉर्म दे रखा है मुझे पॉजिटिव फॉर्म, जिसको हमने एक डाइप्रोटिक एसिड कंसीडर किया है, CH2COOH। ये अपना एक H प्लस निकालता है, ये अपना एक H प्लस निकालता है, अपना एक H प्लस निकालता है, तो वो ये हो जाता है NH2, NH3 positive, CH2, COO negative। ये ग्लाइसिन का न्यूट्रल फॉर्म है। ये क्या है, ये ग्लाइसिन का न्यूट्रल फॉर्म है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, न्यूट्रल फॉर्म। फिर ये क्या होता है, ये भी आयोनाइज होता है, एक H प्लस और निकाल सकता है ये, एक H प्लस और निकाल सकता है ये, एक H प्लस और निकाल सकता है ये, ये हो जाएगा आपके पास NH2 CH2 COO नेगेटिव, जिसका हमें यहां पर pKa2 दे रखा है, जिसका हमें pKa1 दे रखा है। तो न्यूट्रल ग्लाइसिन जो है हमारे पास एज एन एम्फीप्रोटिक स्पीशीज की तरह बिहेव कर रहा है, तो हमें पता है इसका पीएच क्या हो जाएगा, पीएच हो जाएगा one by two P K A plus one और pKa2, ठीक है, P K one plus P K two divided by two. तो यहां से पीएच हमारे पास कितना निकल कर आएगा, पी के कितना दे रखा है मुझे, पी के वन दे रखा है मुझे two point two two, one by two, two point two two, nine point seven eight, ये हो जाएगा मेरे पास पीएच जो निकल कर आएगा छह निकल कर आएगा। तो पीओएच कितना आ जाएगा भाई, पीओएच आ जाएगा मेरे पास, पीएच प्लस पीओएच फोर्टीन होता है, तो पीओएच आठ निकल कर आ जाएगा। तो ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। Percentage glycine in the cationic form, अब कैटायनिक फॉर्म में परसेंटेज ग्लाइसिन कहां दे रखा है भाई, कैटायनिक फॉर्म में परसेंटेज ग्लाइसिन कौन सा दे रखा है, this is the cationic form, cationic form, और ये फॉर्म कौन सी है, ये मेरी न्यूट्रल फॉर्म है, और ये मेरी क्या है, ये मेरी एनायनिक फॉर्म है। अब मुझे percentage glycine in cationic form निकालना है, percentage glycine in cationic form निकालना है तो बहुत आसानी से निकाल सकता हूं। Percentage glycine in cationic form कितने लोग आसानी से निकाल सकते हैं? देखो न्यूट्रल ग्लाइसिन का कंसंट्रेशन पता है, एक H प्लस निकालेगा तो मैं पी के ए वन लिख सकता हूं, के ए वन लिख देता हूं, के ए वन मेरे पास कितना आ जाएगा, H प्लस की कंसंट्रेशन अपॉन न्यूट्रल ग्लाइसिन की concentration N H three positive C H two C O O negative, और यहां से कितना आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा मेरे पास कैटायनिक फॉर्म की concentration N H three positive C H two C O H. अगर मैं के वन की बात करूं तो कितना रहेगा के वन भाई, ten to the power minus two point two two, यहां पर ten to the power minus two point two two, इसको शॉर्ट फॉर्म में सिंप्लीफाई करेंगे भी, परेशान मत हो। H प्लस की concentration ten to the power minus six, zero point one neutral glycine, neutral glycine की कंसंट्रेशन कितनी रखी है सर, जीरो पॉइंट जीरो वन दे रखी है। न्यूट्रल ग्लाइसिन की कंसंट्रेशन कितनी दे रखी है, zero point zero one, upon cationic form की कंसंट्रेशन तो हमें फाइंड ही करनी है, N H three positive C H two C O O negative, sorry C O O H negative बोल रहा हूं, ये तो न्यूट्रल हो जाएगा, सी ओ ओ एच, यहां से इसको इधर भेज दो तो ये कितना हो जाएगा, N H three positive C H two C O H, ये हो जाएगा मेरे पास सिक्स, और नीचे जाएगा कितना हो जाएगा ये सिक्स और टू एट, एट में से टू पॉइंट टू टू गया, आ, तो कितना हो जाएगा ये फाइव पॉइंट सेवन एट, ठीक है ठीक है, कितना आ जाएगा ये फाइव पॉइंट सेवन एट आ जाएगा, टेन की पावर टेन की पावर कितना रहेगा ये, टेन की power minus five point seven eight आ जाएगा। अब इसको फाइव को अलग करके पॉइंट सेवन एट लाना है मुझे, तो पॉइंट सेवन एट लाने के लिए देखो कुछ दे रखा है उसने, सिक्स दे रखा है, तो यहां से मेरे पास कितना आ जाएगा कैटायनिक फॉर्म के अंदर, कैटायनिक फॉर्म के अंदर मेरे पास रहेगा N H three positive C H two C O O H, ये मेरे पास आ जाएगा निकल कर टेन की पावर माइनस सिक्स, टेन की पावर पॉइंट सेवन एट, कितना आ जाएगा ये मेरे पास आ जाएगा, ये ten to power six six, ये आ जाएगा मेरे पास कितना, ये आ जाएगा मेरे पास zero point sorry one point seven, one point seven जो दे रखा है मुझे, ठीक है। यहाँ देखो जीरो पॉइंट टू टू के हिसाब से लेना है ना मेरे को, जीरो पॉइंट टू टू के हिसाब से बनाना है मेरे को, टेन पॉइंट किसको सेवन एट को बनाना है, ध्यान देना पॉइंट टू टू के हिसाब से सोचना है इसको, इसका एंटी लॉग लेना आपके पास आंसर दिख जाएगा आपको, इसका anti six minus log seven कर दो, six minus log one point seven आपके पास आंसर आ जाएगा टेन पॉइंट फाइव सेवन एट। तो आपके पास क्या आ गई, कि आपके पास मात्रा आ गई कैटायनिक फॉर्म की, तो परसेंटेज आ जाएगा क्या, परसेंटेज एन एच थ्री पॉजिटिव, ये रहेगा आपके पास C H two C O O H, ये रहेगा आपके पास one point seven into ten to the power minus six divided by zero point zero one into hundred, तो ये आ जाएगा मेरे पास zero point zero one seven percent. तो ये मेरे पास कैटायनिक फॉर्म तो सही दे रखा है, कैटायनिक फॉर्म तो सही दे रखा है। सेम इसी तरह से क्या एनायनिक फॉर्म निकाल लोगे, सेम क्या इसी तरह से एनायनिक फॉर्म निकाल लोगे, इसी तरीके से एनायनिक फॉर्म निकाल लोगे क्या, चलो निकाल लेते हैं, percentage glycine in anionic form, same है, कुछ बहुत डिफरेंस नहीं है एनायनिक फॉर्म। अब ध्यान से देखना, एनायनिक फॉर्म ये रहा, न्यूट्रल से जा रहा है, न्यूट्रल से एनायनिक जा रहा है, न्यूट्रल से एनायनिक जा रहा है, तो मैं लिखूंगा के टू, के टू लिखूंगा, यहां पर आ जाएगा मेरे पास anionic form N H two C H two C O negative, H plus की कंसंट्रेशन मेरे पास है ten to the power minus six obviously, यहाँ पर मेरे पास रहेगा कितना zero point zero one, neutral glycine की कंसंट्रेशन डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ। के टू है मेरे पास टेन की पावर कितना दे रखा है भाई, टेन की पावर दे रखा है कितना, माइनस नाइन पॉइंट सेवन एट हो जाएगा, टेन की power minus nine point seven eight, ये कितना हो जाएगा भाई, ये ऊपर चला जाएगा टेन टू द पावर फोर हो जाएगा क्या ये, और टेन टू द पावर फोर इधर आ जाएगा, टेन टू द पावर फोर इधर आ जाएगा, ten to the power minus four, तो ये हो जाएगा मेरे पास N H two C H two C O O negative, ठीक है। और यहाँ पर मेरे पास इसकी कंसंट्रेशन देखो सेम आ गई, same ten to the power minus five point seven eight बन रहा है, तो कंसंट्रेशन भी परसेंटेज क्या आ जाएगी, सेम आ जाएगी, परसेंटेज क्या, परसेंटेज क्या आ जाएगी, सेम आएगी कि नहीं आएगी, हाँ या ना तो बता दो भाई, हाँ या ना तो बोल दो, आ जाएगी। N H two C H two C O O negative, ये मेरे पास आ जाएगी कितनी, ये आ जाएगी टेन की power minus five point seven eight, और इसको अगर मैं कन्वर्ट करके लिखूंगा तो one point seven into ten to power minus six, percentage में लिखूंगा तो परसेंटेज में कितनी आ जाएगी, one point seven into ten to power minus six divided by hundred, sorry zero point zero one neutral की इंटू हंड्रेड, तो यहाँ से मेरे पास कितनी निकल जाएगी zero point zero one seven percent.
क्या बात समझ में आती है? तो ये भी आंसर क्या हो जाएगा मेरे पास, सही हो जाएगा। एक अच्छा सवाल था, एक करने लायक सवाल था, कोई बहुत डिफिकल्ट सवाल नहीं था। तो हमारे पास जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। सॉरी सी थोड़ी, ए बी डी, गलत लिख दिया ना मैंने। पीओएच तो हमने निकाला ही था, सारे आंसर मैं निकाल चुका हूं। सही आंसर हो जाएगा ए बी और डी। बिल्कुल सही बात है, फंडामेंटल बात है। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। चलो पढ़ो सवाल को भाई, थोड़ा सा थियोरेटिकल सवाल है, तो इस थियोरेटिकल सवाल के अंदर मैंने एक छोटा सा तुमको गिफ्ट दिया है। हाइड्रोलिसिस का एक छोटा सा स्नैपशॉट दे दूंगा जो पूरे पूरे हाइड्रोलिसिस कैटायनिक और एनायनिक को कवर करता है। क्या बोला है? When water is dissolved to KCN, a reaction occur between because Cn minus ion is a strong proton acceptor. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। हाइड्रोलिसिस होता है एक लिमिटेड एक्सटेंट तक, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ट्रू स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। No reaction occur when KCl is dissolved in water because neither K plus nor Cl minus can report. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट है। क्यों है करेक्ट अभी बता देते हैं, रीजन दे देते हैं, दोनों का रीजनिंग दे देते हैं। सर कहोगे कि सर अब आप, आपको पता चल रहा है, मुझे तो पता ही नहीं चल रहा। अरे तुमको भी पता चलेगा भैया, धैर्य बनाए रखो, करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। When water is added to sodium acetate solution, an acidic solution is produced. नहीं, हाइड्रोलिसिस होगा तो हमारे पास सोल्यूशन कैसा होगा? बेसिक सोल्यूशन होगा। ये एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। क्या है? एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Formation of free acetic acid and water on the CH3 नहीं, हमारे पास क्या बनता है? हाइड्रोलिसिस होता है जब इसका CH3CO नेगेटिव का H2O से रिएक्शन करवाओ तो क्या बनेगा हमारे पास? H2O से रिएक्शन कराओ तो हमारे पास बनेगा वीक एसिड। H2O से रिएक्शन कराओ तो हमारे पास क्या बनेगा? वीक एसिड CH3COH और बनेगा OH नेगेटिव। तो ये स्टेटमेंट मेरे पास इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Ammonium carbonate smells strongly because of NH3. The strong base CO3 2 minus able to remove the proton from NH4 positive. बिल्कुल सही स्टेटमेंट, ट्रू स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट है, ट्रू स्टेटमेंट है। इनकरेक्ट पूछिए तो इनकरेक्ट तो हमारे पास एक ही स्टेटमेंट हो जाएगी। कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगी? सी स्टेटमेंट हमारी इनकरेक्ट हो जाएगी। सर मजा नहीं आया, तो चलो एक हाइड्रोलिसिस के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। हाइड्रोलिसिस क्या होता है, एक स्नैपशॉट दे देता हूं आप लोगों को। दो तरह का हाइड्रोलिसिस हम पढ़ते हैं, एक होता है एनायनिक हाइड्रोलिसिस, एनायनिक हाइड्रोलिसिस, और एक होता है कैटायनिक हाइड्रोलिसिस, कैटायनिक हाइड्रो, ठीक है। ये hydrolysis number A, hydrolysis number B. चलो देखना शुरू करते हैं भाई। एनायनिक हाइड्रोलिसिस के अंदर anions can function as a base and reaction with water and hydrolyze as follows. A minus react करता है H2O के साथ में, प्रोटॉन एक्सपेक्ट करता है, HA और OH माइनस। क्या हर जगह ये रिएक्शन हो सकती है? नहीं, बताता हूं कहां कहां पॉसिबल है। The extent of hydrolysis given anion depend on its basic strength. किस पर डिपेंड करता है भाई, किस पर डिपेंड करता है? बेसिक स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? बेसिक स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता है। तो एनायनिक हाइड्रोलिसिस जिसके अंदर हमारे पास कंप्लीट हाइड्रोलिसिस हो रहा हो, क्या होगा? The anions which are stronger base than OH minus and have conjugate acid weaker than H2O. Condition क्या है? The anions which are stronger base than OH minus and have conjugate acid weaker than H2O will show complete hydrolysis in aqueous medium. जैसे एग्जांपल है आपके पास H minus completely hydrolysis हो जाता है, NH2 completely आपके पास हाइड्रोलिसिस हो जाता है। अगला, जहां पर एक लिमिटेड एक्सटेंट तक हाइड्रोलिसिस होता है, the anions which are weaker base than OH minus and have conjugate acid stronger than H2O but weaker than H3O positive, मतलब H plus से कम वीकर होने चाहिए, H plus से क्या होने चाहिए? वीकर कम होने चाहिए, वीकर होने चाहिए थोड़े से, weaker than H3O positive will hydrolyze to a limited extent in aqueous medium. ठीक है, लिमिटेड एक्सटेंट तक। एग्जांपल में बात करो तो देखो CN minus hydrolysis होता है लिमिटेड एक्सटेंट तक, ठीक है ना। Other examples include CH3CO negative NO2 S2 minus, ठीक है। अब देखो एनायनिक हाइड्रोलिसिस में जहां पर कोई हाइड्रोलिसिस नहीं होता, the anions which are weaker base than OH minus and have conjugate acids stronger than both H2O and H3 positive do not hydrolyze at all. जैसे Cl minus हमारे पास बिल्कुल हाइड्रोलाइज नहीं होता, HSO4 minus, NO3 minus and ClO4 minus. इसके एग्जांपल्स हैं, हमने डिस्कस कर लिया है एनायनिक हाइड्रोलिसिस। अब आगे मैं तुम्हारे साथ चर्चा करता हूं कैटायनिक हाइड्रोलिसिस के अंदर। कैटायनिक हाइड्रोलिसिस क्या कहता है? Cations can function as an acid and reaction with water remove hydrolyse. किस तरह से फॉलो होती है? कैटायन रिएक्ट करता है H2O के साथ में, BOH बनाता है वीक बेस और हमारे पास H plus ions को जनरेट करता है। The extent of hydrolysis of a given cation depends on its acidic strength. किस पे डिपेंड करती है भैया? एसिडिक स्ट्रेंथ पे डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है? एसिडिक स्ट्रेंथ पे डिपेंड करती है। तो कैटायनिक हाइड्रोलिसिस के अंदर कहां पर कंप्लीट हाइड्रोलिसिस होगा? The cation which are stronger acid than H3O positive and their conjugate base are very much weaker than H2O will show a complete hydrolysis. जैसे एग्जांपल में PH4 आपके पास कंप्लीट हाइड्रोलिसिस शो करता है। जहां पर लिमिटेड एक्सटेंट तक होता है, the cations which weaker acid than H3O positive and their conjugate base are stronger than H2O but weaker than OH minus show hydrolysis to a limited extent. जैसे NH4 positive का हाइड्रोलिसिस आपके पास लिमिटेड एक्सटेंट तक होता है। बहुत इंपॉर्टेंट केस है ये, करते हो उसको सॉल्व तुम लोग, ठीक है ना। अदर एग्जांपल्स आप देख सकते हो। कहीं पर जहां पर कोई हाइड्रोलिसिस नहीं होता, the cations which are weaker acid than H3O positive and their conjugate base are stronger than both H2 and OH minus do not hydrolyze at all. Alkali और अल्कलाइन अर्थ मेटल आपके पास इसके बहुत अच्छे एग्जांपल्स हैं, बिल्कुल हाइड्रोलाइज नहीं होते, ठीक है, बिल्कुल हाइड्रोलाइज नहीं होते। तो हाइड्रोलाइज का स्नैपशॉट समझ आया क्या? समझ आया कि कहां पर पूरा हो जाएगा, कहां पर थोड़ा थोड़ा होगा और कहां पर बिल्कुल नहीं होगा। कैटायनिक और एनायनिक हाइड्रोलिसिस पर मैंने आपसे बात करी। अगला सवाल देखते हैं। सवाल सर टेबल वाले बहुत आते हैं, अरे आयनिक में भी टेबल वाले सवाल आ जाते हैं यार, क्या करें। पहला सवाल है, एक, एक ट्राई बेसिक एसिड दे रखा है, H3 है जिसका K1 पता है, K2 पता है और K3 पता है, हमको मैच करना है कॉलम वन से। देखो पहले वाले में बफर दिख रहा है क्या?
फर्स्ट वाले में आप लोगों को बफर दिख रहा है क्या? फर्स्ट वाले में, ए वाले में, यहीं से शुरू करता हूं और भी सारे को एक एक करके सॉल्व कर लेंगे। फर्स्ट वाले में आप लोगों को बफर दिख रहा है क्या? फर्स्ट वाले में आप लोगों को बफर दिख रहा है क्या? फर्स्ट वाले में आप लोगों को बफर दिख रहा है क्या? इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ क्या है, H3A और मेरे पास है H2A, एसिड है और उसका सॉल्ट है स्ट्रॉन्ग बेस के साथ, तो पीएच सीधा सीधा लिख सकते हैं, पीएच इज इक्वल्स टू, ध्यान दीजिएगा एक H प्लस निकला है तो कौन सा वाला यूज करेंगे इसके अंदर, pKa1 यूज करेंगे। कौन सा यूज करेंगे, pKa1 यूज करेंगे। तो pH is equals to pKa1 plus log salt का कंसंट्रेशन अपॉन एसिड का कंसंट्रेशन। सॉल्ट और एसिड का कंसंट्रेशन हमें इक्विमोलर दे रखा है, इक्विमोलर दे रखा है। अरे क्या हुआ, ठीक है सॉरी, वापस से देख लेते हैं इस सवाल को। तो देखो K1 K2 K3 दे रखा है, ठीक है, मैच करना है हमें, इक्विमोलर मिक्सचर दे रखा है हम लोगों को H3 और NaH2A का, ठीक है। तो A वाले को देखते हैं फिर से, शायद लगता है सारा इरेज हो गया, ठीक है ना। तो हमारे पास ये H3A है और हमारे पास क्या है, ये H2A नेगेटिव है, ठीक है। इक्विमोलर मिक्सचर दे रहा है तो हमको क्लियरली ये बेस दिखाई दे रहा है। तो हमारे पास पीएच क्या हो जाएगा, पीएच हो जाएगा हमारे पास pKa1 plus log salt by acid, pKa1 plus log salt का कंसंट्रेशन अपॉन एसिड का कंसंट्रेशन, और इक्विमोलर दे रखा है तो P, pH is equal to pK1 हो जाएगा, और pK1 कितना हो जाएगा मेरे पास, चार। तो मेरे पास पीएच जो आ जाएगा पहले वाले का सोल्यूशन का कितना आ जाएगा भाई, चार आ जाएगा, ठीक है। पीएच कितना आ जाएगा पहले वाले सोल्यूशन का मेरे पास चार आ जाएगा। अगला वाला देखते हैं, बी वाला, यहां देख लेते हैं क्या बोला है, इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ, तो मेरे पास ए जो है आर से मिल जाएगा, ठीक है। इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ NaH2A और Na2HA, इक्विमोलर मिक्सचर है मेरे पास किसका, NaH2A का और किसका, Na2HA का, Na2 Na2HA का। तो देखो ये रहा सॉल्ट और ये रहा एसिड। तो हमारे पास यहां से पीएच कितना निकल कर आएगा, पीएच निकल कर आएगा मेरे पास pKa2 प्लस लॉग सॉल्ट का कंसंट्रेशन अपॉन एसिड का कंसंट्रेशन, इक्विमोलर दे रखा है तो वन और वन हो जाएंगे एसिड का कंसंट्रेशन। तो यहां से मेरे पास जो पीएच निकल कर आएगा इसका, ये पीएच निकल कर आएगा pKa2 के बराबर, और pKa2 कितना मुझे क्वेश्चन में दे रखा है, एट दे रखा है।
ठीक है, चलिए तो यहाँ से मेरे पास ये क्या हो जाएगा, ये मिल जाएगा मेरे पास क्यू से, अरे तो सामने सामने मिल रहा है, अच्छा नहीं क्यू से मिल रहा है। अगला हो जाएगा मेरे पास इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ Na2HA और Na3A, ठीक है ना, सी वाला देखो, इक्विमोलर, इक्विमोलर, ध्यान से बात को देखो भाई, इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ क्या दे रखा है, Na2HA, Na2HA plus Na3A, Na3A। तो यहाँ से मेरे पास पीएच क्या निकल कर आएगा, पीएच निकल कर आएगा pKa3 प्लस लॉग सॉल्ट का कंसंट्रेशन अपॉन एसिड का कंसंट्रेशन। सॉल्ट का कंसंट्रेशन कितना दे रखा है भाई, सॉल्ट का कंसंट्रेशन भी वन रेशियो वन में दे रखा है, तो ये पी के थ्री के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास ट्वेल्व, ये आ जाएगा मेरे पास कितना ट्वेल्व, तो ये मेरे पास मिल जाएगा पी से। ठीक है, अगला देखो इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ H3A और NaOH, equimolar mixture of H3A और NaOH। तो यहाँ पर थोड़ा सा तुमको जागना पड़ेगा, H3A और NaOH रिएक्ट कैसे करेंगे, ऐसे रिएक्ट करेंगे, बनाएँगे ये NaH2A कंप्लीटली, इक्विमोलर मिक्सचर है तो this is the amphiprotic salt, this is the amphiprotic salt. तो अगर मैं इसको देखूँ तो ये H2A नेगेटिव है, ये एक H प्लस ले सकता है, एक H प्लस ले सकता है तो ये Ka1 हो जाएगा, और यहाँ से एक H प्लस निकाल सकता है तो ये Ka2 हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से एक H प्लस निकाल सकता है तो ये क्या हो जाएगा, H प्लस लेने के बाद तो ये H3A बना लेगा, और यहाँ से H प्लस निकालने के बाद क्या बना लेगा, HA2 नेगेटिव बना लेगा, ये Ka2 हो जाएगा। तो यहाँ से जो मेरे पास पीएच निकल कर आएगी वो क्या निकल कर आएगी, one by two P K A one plus P K A two divided by two. तो यहाँ से पी के वन कितना है मेरे पास, चार और आठ बारह, बारह बटा दो छह। तो यहाँ से पीएच कितनी निकल कर आएगी, पहले बार पीएच निकल कर आएगी छह। ठीक है, पीएच कितनी निकल कर आएगी, पीएच निकल कर आएगी मेरे पास छह। पीएच कितनी निकल कर आएगी मेरे पास, पीएच निकल कर आएगी छह। अगला वाला देखो भाई, अगला इसी के अंदर देख लो, अगला इसी के अंदर देख लो, इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ Na2H, H2A और NaOH। तो देखो यहाँ पर ई वाला देखो, ई वाला देखो, NaH2A प्लस NaOH। यहाँ पर ये मेरे पास कितना हो जाएगा, ये मेरे पास कंप्लीटली बना लेगा, अ, Na2HA, और यहाँ पर मेरे पास पीएच कितनी निकल आएगी, अब तो क्लियरली दिख सकता है pKa2 प्लस pKa3 डिवाइडेड बाय टू। तो यहाँ से आ जाएगी मेरे पास आठ और बारह, आठ और बारह बीस, और पीएच आ जाएगी मेरे पास यहाँ से टेन, पीएच आ जाएगी मेरे पास यहाँ से टेन। ठीक है, तो सॉल्व कर लेना, देख लेना जो जो मिल रहा है यहाँ से, सब कुछ मैंने सॉल्व करा दिया है। तो यहाँ से इसकी पीएच कितनी आ जाएगी, टेन आ जाएगी। देख लेना, मैच कर लेना, हर एक ऑप्शन को डिस्कस कर लिया है मैंने। ठीक है, यहाँ से ये टी से मिल जाएगा, और ये वाला डी वाला किससे मिलेगा? डी वाला मिल जाएगा मेरे पास छह, छह पी एच छह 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 एस से, ठीक है ना। चेक कर लेना। कॉन्सेप्ट समझ में आया कि किस तरह से इस तरह के क्वेश्चंस को डील करना है? समझ आया कॉन्सेप्ट? बोलो हाँ या ना, क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा आसान क्वेश्चन है। आसान कैसे कि इसका सोल्यूशन एक लाइन में लिखा जा सकता है अगर आपको पता हो तो। तो for the buffer capacity beta, ठीक है ना, बफर कैपेसिटी जिसको हम लोग बीटा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, बफर कैपेसिटी जिसको हम लोग बीटा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, weak acid A and conjugate base B, buffer is defined as the number of moles of strong acid to change pH of 1 liter solution by 1 pH unit. जहां पर बीटा का फॉर्मूला दे रखा है 2.303 concentration of salt A, salt B, K into H plus upon H plus K का square. Under what condition best resist मिलेगा हमको? तो हमारे पास बफर कैपेसिटी मैक्सिमम कब होती है? जब हमारे पास pH is equals to pK होता है। तो मैं सीधा आंसर कर दूंगा कि सी आंसर आ जाएगा, ठीक है। पर अगर आप लोगों को सॉल्व करना है तो आप इसमें ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, अल्फा H plus के रिस्पेक्ट में इसको डिफरेंशिएट करके जीरो कर दीजिए, ठीक है ना। H plus के रिस्पेक्ट में इसको डिफरेंशिएट करके जीरो कर दीजिए, आपके पास pH is equals to pKa निकल कर आएगा। कुछ देख लेते हैं, बातें देख लेते हैं कि कैसे इसको डिस्कस करना होता है, कैसे इसको सॉल्व करना होता है। तो मैं बफर कैपेसिटी की कुछ बातें लेकर आया हूं आपके लिए कि ये सर ये कैसे डायरेक्ट इस रिजल्ट तक कैसे पहुंचे आप, ये तो बता दो। इस डायरेक्ट आंसर कर रहे हो, इस रिजल्ट तक कैसे पहुंचे ये तो बात करो आप मेरे साथ में। तो चलिए एक स्नैपशॉट देखते हैं बफर कैपेसिटी का। क्या है भाई बफर कैपेसिटी? इस क्वेश्चन के लिए मैंने आपके लिए एक स्नैपशॉट लिया है। बफर कैपेसिटी इंपॉर्टेंट है JEE Advanced के पर्सपेक्टिव से, अपन थोड़ी बहुत बात कर सकते हैं। एक बफर सोल्यूशन है वन लीटर का जिसमें बी मोल ऑफ एनायन है और A mole of weak acid है। हम लोग पीएच कैसे देंगे? ऐसे ही देंगे, ठीक है। अगर मैंने X mole of strong acid add किया तो मेरे पास बेस रिएक्ट कर जाएगा, तो मेरे पास जो फॉर्मूला बनेगा pH is equal to pKa log B minus X upon A plus X। जल्दी जल्दी थोड़ा सा कर रहा हूं, थोड़ा शॉर्ट में दिखा रहा हूं, ठीक है, पर कॉन्सेप्ट यही है फंडामेंटल, ठीक है ना। अगर मैं इक्वेशन टू और इक्वेशन वन को क्या करूं, घटा दूं, तो मेरे पास डेल्टा पीएच जो निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा log B by A log B minus X upon log A plus X, ठीक है ना। डिफरेंशिएट कर देता हूं विद रिस्पेक्ट टू एक्स इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट कर देता हूं, तो जो मेरे पास फाइनल रिजल्ट निकल कर आता है वो निकल कर आता है a plus B upon A minus A plus X B minus X. Inverse ले लिया जाए dx upon del pH, यही मेरे पास क्या है, बफर कैपेसिटी है, यही मेरे पास क्या है, यही मेरे पास बफर कैपेसिटी है। इनवर्स ले लिया जाए, x is the number of moles added, तो अगर मैं x को बहुत छोटा मान लेता हूं तो मेरे पास जो बफर कैपेसिटी का फॉर्मूला निकल कर आता है, एक फॉर्मूला इंपॉर्टेंट ये निकल कर आता है, जहां पर a और b हमें मालूम है क्या क्या है। A is the concentration of weak acid and B is the concentration of base, ठीक है ना। चलिए, तो ये हमारे पास बफर कैपेसिटी का एक फॉर्मूला निकल कर आता है, ठीक है ना। डिफरेंशिएट कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू b, तो हमारे पास जब बफर कैपेसिटी मैक्सिमम होगी, एक्स को इग्नोर कर देते हैं, तो हमारे पास बफर कैपेसिटी मैक्सिमम होगी जब हमारे पास ए और बी का कंसंट्रेशन क्या होगा, बराबर होगा, मतलब एसिड का कंसंट्रेशन और सॉल्ट का जो कंसंट्रेशन है, ध्यान से बात को सुनना और समझना, एसिड का जो कंसंट्रेशन है और सॉल्ट का जो कंसंट्रेशन है वो बराबर होगा, तब हमारे पास बफर कैपेसिटी क्या होती है, मैक्सिमम होती है। ये लाइन कई सारे सवालों को सॉल्व कर देती है। अगर आपको ये लाइन पता हो तो आप कई सारे सवाल चुटकियों में सॉल्व कर देते हैं इसी लाइन की हेल्प से, ठीक है ना। तो buffer has maximum capacity when the amount of acid और बेस हमारे पास इक्वल्स हो। बफर कैपेसिटी में देखो इस तरह का ग्राफ आता है हमारे पास, यहां पर हमारे पास क्या है, वीक एसिड और कॉन्जुगेट बेस जो हमारे पास इक्वल कंसंट्रेशन के अंदर है, तो हमारे पास ये जो है ना, ये वाला पॉइंट, ये टिप जो बता रहा है, ये मैक्सिमम बफर कैपेसिटी को बता रहा है। किसको बता रहा है भाई, मैक्सिमम बफर कैपेसिटी को बता रहा है, ठीक है ना, मैक्सिमम बफर कैपेसिटी, ठीक है, मैक्सिमम बफर कैपेसिटी को ये बता रहा है। There are acidic buffer pH is equal to pK और बेसिक बफर के लिए हमारे पास ये हो जाती है। अब उसी फॉर्मूले को थोड़ा सा और एक्सटेंड करके दिखाऊं, डेरिवेशन नहीं पूछा जाता इस कभी का, कभी मिलोगे क्लास के अंदर तो जरूर इस फॉर्मूले का डेरिवेशन अपन देख लेंगे। तो हमारे पास ये एक डायरेक्ट रिजल्ट के फॉर्म में आपको फॉर्मूला याद करना होता है। देखो ये फॉर्मूला जो उसने दे रखा है, ठीक है, मैक्सिमम बफर का फॉर्मूला हमारे पास ये होता है, ठीक है, आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हो। और सी बफर हमारे पास क्या है यहाँ पर, इसकी कंसंट्रेशन है, टोटल बफर सोल्यूशन की कंसंट्रेशन है। तो ये बफर कैपेसिटी का थोड़ा थोड़ा सिद्धांत है, बहुत डिटेल चर्चा मैं यहां पर नहीं कर रहा हूं। सिद्धांत सिंपल सा है कि चेंज को रेजिस्ट करता है, कितना चेंज को रेजिस्ट कर सकता है, यही हमारे पास बफर कैपेसिटी है। फंडामेंटली बफर कैपेसिटी इतना ही यूज होता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, बफर से रिलेटेड सवाल है, सवाल को पढ़िए, फील लीजिए। एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, पर इतना आसान क्वेश्चन है कि अगर तुम मैथ्स के स्टूडेंट हो ना, अगर तुम मैथ्स के स्टूडेंट हो तो फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे। अगर तुम मैथ्स के स्टूडेंट हो तो तुम फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे। Buffer solution A of weak monoprotic acid, its sodium salt, concentration X ratio Y में दे रखा है, pH is equal to pH one, buffer ratio हमें दे रखा है solution B, same acid solution, sodium salt, concentration दे रखी है वाई इज टू एक्स। तो यहां से पीएच लिखता हूं, पीएच वन हो जाएगा मेरे पास pKa प्लस लॉग, क्या हो जाएगा ये सॉल्ट बाय एसिड, तो ये हो जाएगा मेरे पास y by x, y by x, और मेरे पास ये इक्वेशन वन हो गई। पीएच टू हो जाएगा मेरे पास pKa plus log x by y, ये मेरे पास इक्वेशन टू हो गई। इक्वेशन वन माइनस टू का हमें रिजल्ट दे रखा है, तो इक्वेशन टू माइनस वन कर देते हैं सीधा सीधा, इक्वेशन टू माइनस वन कर देते हैं, इक्वेशन टू माइनस वन कर देते हैं, तो ये आ जाएगा log y by x minus log x by y, sorry x by y minus y by x होगा ना, Log x by y minus log y by x, इसको उल्टा कर देंगे, लिख देंगे तो यहाँ से हमारे पास कितना रहेगा, ये वन दे रखा है हमें, तो यहाँ से रहेगा log x square y square, ये रहेगा मेरे पास वन, यहाँ से x बाय वाई कितना रहेगा अंडर रूट टेन, ये रहेगा मेरे पास कितना three point something, three point one six two. कौन सा आंसर मैच कर रहा है भाई? पहला तो ये मैच कर रहा है। दूसरे वाले रिजल्ट पे रख दो, दूसरे वाले रिजल्ट पे रख दो, दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ दो तो हमारे पास क्या रहेगा, इक्वेशन टू प्लस इक्वेशन वन करेंगे तो हमारे पास ये तो कट जाएगा, ये हमारे पास मल्टीप्लाई हो जाएंगे, एक्स बाय वाई और वाई बाय एक्स वन हो जाएंगे, तो हमारे पास ये आ जाएगा P H one plus P H two दे रखा है नाइन पॉइंट फाइव, यहाँ से आ जाएगा टू पी के ए और यहाँ से पी के आ जाएगा मेरे पास कितना, पी के आ जाएगा मेरे पास फोर पॉइंट सेवन फाइव। कौन सा आंसर मैच कर जाएगा? ए आंसर मैच कर जाएगा। हलवा सवाल था, मैथ्स का सवाल, केमिस्ट्री का था ही नहीं। केमिस्ट्री में सिर्फ ये पता होना चाहिए बफर का फॉर्मूला कैसे लिखते हैं, बफर का फॉर्मूला कैसे लिखते हैं, बस ये पता होना चाहिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं आगे। अरे इतना बड़ा सा पैराग्राफ, डरावना सा लग रहा है। चलिए पढ़ते हैं पैराग्राफ को कि पैराग्राफ क्या कह रहा है मेरे सामने, क्या कहता है पैराग्राफ भाई, पढ़िए पैराग्राफ की फीलिंग को लीजिए। पैराग्राफ की देखो, पैराग्राफ सवालों को सॉल्व करने के लिए सवालों के जो तथ्य हैं, तथ्य क्या है, सत्य क्या है सवालों का, ठीक है ना, ये सत्य सवाल अपना सत्य अपने अंदर छुपा रखा है, ठीक है ना। क्या बोल रहा है ये, human blood has a narrow pH range, बहुत कम पीएच रेंज होता है, हल्का सा स्लाइटली बेसिक होता है, हमने डिस्कस भी कर रखा है, ठीक है ना, स्लाइटली बेसिक होता है। क्या होता है भाई, स्लाइटली बेसिक होता है, which must be maintained for mono metabolic process, ठीक है भाई, मर जाएंगे नहीं तो हम, अगर हमारा मेटाबॉलिक प्रोसेस नहीं होगा तो। To function properly, to keep pH range, it's require a delicate balance between the concentration of conjugate acid base pairs making up the buffer system. The main buffer is carbonic acid hydrogen और कार्बोनेट सिस्टम, ठीक है ना। ये हमारे पास मेन जो बफर है ब्लड के अंदर वो इसका बफर है, H C O three minus का और C O three two minus का बफर है। बात नंबर एक जो मुझे इसको देखने से समझ में आती है, which involves the following equilibria, ठीक है, इस इक्विलिब्रिया को एग्जिस्ट करता है ये, ये पूरा पूरा इक्विलिब्रिया है। CO2 मेरे पास CO2 aqueous में डिसॉल्व होती है, कार्बोनिक एसिड बनता है और कार्बोनिक एसिड फिर वाटर से रिएक्ट कर कर इस ब्लड के सिस्टम को मेंटेन रखता है। At the body temperature, the pK of carbonic acid is given 6.40. However, the normal concentration of CO2 gas in lungs to maintain HCO3- minus और H2CO3 minus का कंसंट्रेशन जो है वो एट रेशियो वन है, मतलब इस रेशियो में होना चाहिए तभी हमारे पास ब्लड का पीएच जो है मेंटेन रहेगा, buffer pH. The H2CO3 concentration of blood is largely controlled by breathing and respiration of HCO3 minus concentration is largely controlled by excretion of urine, ठीक है ना। HCO3 minus की कंसंट्रेशन को हम कंट्रोल करते हैं यूरिन के थ्रू और H2CO3 minus की कंसंट्रेशन को हम कंज्यूम करते हैं, ठीक करते हैं, अपनी बॉडी के अंदर मेंटेन करते हैं ब्रीदिंग के थ्रू। समझ लेना बात को। If the blood pH rise by 7.4 then a potentially life threatening disease called, एक बीमारी है alkalosis, can result. It normally occurs in climbers gathering oxygen efficiently at high altitude in a in a और in a patient who are hyperventilating from severe anxiety. ठीक है, ठीक है ना, ठीक है। कुछ कुछ बातें जो मुझे यहाँ से इस पैराग्राफ से समझ में आती हैं कि ब्लड में पीएच मेंटेन होता है, बफर पीएच मेंटेन होता है, ठीक है, जो मेनली हमारे पास HCO3 माइनस और H2CO3 का होता है, ठीक है। H2CO3 का हम लोग जो कंसंट्रेशन कंक्लूड करते हैं वो हम लोग करते हैं सांस के जरिए, और HCO3 माइनस का जो हम लोग कंक्लूड करते हैं वो हम लोग कंक्लूड करते हैं यूरिन के जरिए कंट्रोल करते हैं, ठीक है ना। और अगर आपका पीएच का ब्लड 7.4 से ऊपर जाएगा तो एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज जिसको हम लोग कहते हैं अल्कलोसिस, वो हो सकती है आपको, जो जनरली देखी जाती है जो हाई एल्टीट्यूड पे पहाड़ी लोग जो रहते हैं और जो हाइपर वेंटिलेटिंग पेशेंट्स वगैरह होते हैं। सवाल क्या कह रहा है, आप सवाल चलो पढ़ते हैं। पूछा है ह्यूमन ब्लड हैज अ, ठीक है भाई, the pH of blood at body temperature. तो हमारे पास पीएच एक बफर सिस्टम है, pH is equals to pKa, और बफर किसका है, लॉग सॉल्ट बाय एसिड का बफर है, salt HCO3 two minus upon HCO3 HCO3 minus का बफर है, और उसका कंसंट्रेशन हमने कितना मेंटेन करके रखा है, कंसंट्रेशन हमें कितना मेंटेन करके रखा है, HCO3 minus upon H two, H two C O three का। तो यहां से देखो कितना रहेगा, pH is equals to 6.40 plus log CO3 two minus upon sorry HCO3 minus, यहां से कितना रहेगा, ये आ जाएगा मेरे पास HCO3 minus, HCO3 minus upon H2CO3, और ये कितना दे रखा है, ये एट रेशियो वन दे रखा है, तो पीएच यहां से कितना रहेगा 6.40 प्लस लॉग 8, ये 8 कितना रहेगा 6.40 प्लस 3 लॉग 2, यानी यहां से 3 लॉग 2 मतलब कितना, पॉइंट नाइन, तो 6.40 प्लस पॉइंट नाइन सेवन पॉइंट थ्री हमारे पास जो आंसर निकल कर आ रहा है। आंसर क्या आ जाएगा मेरे पास, आंसर आ जाएगा सी। आसान सवाल था। चलिए अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल क्या कहता है, the maximum value to blood prevent alkalosis. Alkalosis को प्रिवेंट करने के लिए हमारे पास जो पीएच होना चाहिए वो 7.4 से कम होना चाहिए। मैक्सिमम परमिसिबल पूछा है, मैक्सिमम परमिसिबल पूछा है, क्या पूछा है, मैक्सिमम परमिसिबल पूछा है। 6.4 हमारे पास किसका कंसंट्रेशन है, लॉग सॉल्ट का कंसंट्रेशन हमारे पास है HCO3 minus, HCO3 minus upon H2CO3, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास 6.4 minus 7.4, 1 is equal to log HCO3 minus upon H2CO3। तो यहां से मेरे पास इसका ये 10 आ जाएगा, 10 का उल्टा कर देंगे तो मेरे पास कितना आ जाएगा, 0.1 आ जाएगा। तो ये जो कंसंट्रेशन आएगी, ये कंसंट्रेशन कितनी मैक्सिमम परमिसिबल है, 0.1 मैक्सिमम परमिसिबल है टू प्रिवेंट एल्क्यूलोसिस, ठीक है ना। चलिए आसान सवाल थे बहुत, कितने आसान आसान सवाल है पैराग्राफ के। बड़ा सा पैराग्राफ देखिए वो क्या करता है, हमें भय बनाने की कोशिश करता है कि हमारे अंदर एक फियर क्रिएट हो जाए, हम सवाल को पढ़े ही नहीं, ठीक है। चलिए अगला सवाल पूछा है, which of the following is a correct statement, ठीक है। चलिए इसमें हमें पूरे पैराग्राफ को समझना होगा जो हमने समराइज किया था पैराग्राफ को। One way to treat alkalosis can get the patient to breathe more quickly so that more amount of CO2 is exhaled, increase and the blood become deficient of CO2. नहीं, जैसे जैसे आप साँसें लेंगे उतनी स्पीड से आप साँसें बाहर भी निकाल रहे होंगे, तो लंग्स में CO2 कहां टिक रही है? तो ये स्टेटमेंट एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। One way to treat alkalosis can be breathe into a bag so that, बिल्कुल सही बात है, पहाड़ वगैरह के अंदर आप क्या करेंगे, जितनी तेजी से साँसें निकालेंगे उतनी तेजी से आपका कार्बोनिक का इंबैलेंस होगा, कार्बोनिक एसिड का इंबैलेंस होगा, CO2 deficient हो जाएगी आपकी बॉडी के अंदर। तो जो बैग के अंदर आपने फूका है CO2 को, उसको वापस आप री इनहेल कर लेंगे तो आपकी बॉडी के अंदर जो कार्बोनिक एसिड, जो बाहर जाने से CO2 जाने से क्या हो गया, एल्कलाइन हो गया सोल्यूशन, वो क्या हो जाएगा आपके पास, वो वापस से आपके पास एसिडिक रहेगा। तो ये एक अच्छा तरीका हो सकता है। The pH of blood independent of the concentration, नहीं, बिल्कुल गलत बात है भाई। CO2 के कंसंट्रेशन देखो इसको इफेक्ट करता है, ठीक है ना, तो ये गलत बात है। Alkalosis can not be control by breathing, बिल्कुल ये दे रखा है, देखो यहाँ पे दे रखा है, ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन से कंट्रोल किया जा सकता है H2CO3 concentration को, ठीक है ना, कंट्रोल, ये भी स्टेटमेंट गलत है। तो हमारे पास करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा, हमारे पास करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा बी। तो बात समझ में आती है क्या, बात समझ में आती है क्या? आसान बात है, क्वेश्चंस बहुत आसान आते हैं, बहुत इजी आते हैं, आपको जितनी चीजें समझ लेंगे, आप फंडामेंटल्स पकड़कर चलेंगे तो सॉल्व कर पाएँगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला जो हमारा डिस्कशन है ना बच्चों, वो सॉल्युबिलिटी एंड सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट पर है। जेईई मेंस और JEE Advanced में भर भर के ऐसे सवाल आ रहे हैं और रिसेंट ट्रेंड्स में इसने इतने आसान आसान सवाल इससे पूछे हैं, दिखाऊँगा आपको सवाल, करेंगे बात। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डाउट चर्चा। अरे ये तो एक लाइन का सवाल है यार, पूछा है the formation constant of AgNH3 2 positive is, दोनों इक्वेशंस को जोड़ दो, ठीक है ना। अगर मैं थोड़ा करके दिखाऊं इसको, Ag पॉजिटिव NH3, ये मेरे पास बनाता है AgNH3 पॉजिटिव, और ये मेरे पास दे रखा है K1, ये कितना दे रखा है six, one point six into दस की घात तीन, और यहाँ पर मेरे पास दे रखा है ये कॉम्प्लेक्स जो है AgNH3 पॉजिटिव NH3 से रिएक्ट करता है, बनाता है AgNH3 2 पॉजिटिव, ठीक है ना। यहाँ पे K2 दे रखा है कितना, कितना दे रखा है भाई six point eight into ten to power three, दोनों को जोड़ देते हैं अपन तो ये कट जाएगा। यहाँ पर मेरे पास ये इसका फॉर्मेशन कांस्टेंट मुझे बनाना है, तो ये हो जाएगा Ag plus twice of NH3, ये हो जाएगा मेरे पास कितना, ये हो जाएगा मेरे पास कितना, ये बना देगा मेरे पास, और ये बना देगा AgNH3 2 का होल पॉजिटिव, और यहाँ से K1 इंटू के टू कितना आ जाएगा मेरे पास, के नेट जो दोनों का हमें पता है जब इक्वेशन जुड़ती है तो उनके रिएक्शन कांस्टेंट जो होते हैं, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो होते हैं मल्टीप्लाई होते हैं, तो यहाँ से मेरे पास जो आ जाएगा निकल कर के नेट जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा के वन इंटू के टू, और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा टेन टू पावर सेवन के फॉर्म में बनेगा। तो मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा, मेरे पास आंसर डी आ जाएगा। चलिए कब का सवाल है, JEE Advanced 2006 का सवाल है। चलिए अगला देखते हैं, आसान सा सवाल दिख रहा है, solubility product of KSP of MX, MX2 and M3X type salts। तो MX टाइप का हमारे पास क्या होता है KSP, डिफाइन कैसे होता है केएसपी? सॉल्युबिलिटी डिफाइन होती है एस स्क्वायर, केएसपी कितना दे रखा है इसका भाई, टेम्परेचर टी पर दे रखा है चार इंटू दस की घात माइनस आठ। सॉल्युबिलिटी कितनी हो जाएगी इसकी, सॉल्युबिलिटी एस कितनी हो जाएगी इसकी, डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ से, सॉल्युबिलिटी एस कितनी हो जाएगी इसकी, यहाँ से सॉल्युबिलिटी इसकी एस हो जाएगी यहाँ से कितनी, two into ten to the power minus चार। ठीक है, अगला वाला देखो एम एक्स टू टाइप का, ये हमारे पास A B two type salt है, इसका केएसपी कैसे डिफाइन होता है भाई, केएसपी डिफाइंड होता है मेरे पास four S cube, four S cube मतलब कितना, थ्री पॉइंट टू यानी बत्तीस इंटू दस की घात पंद्रह, बत्तीस इंटू दस की घात पंद्रह यानी मेरे पास कितना माइनस पंद्रह, तो यहाँ से कितना आ जाएगा आठ, और क्यूब है तो कितना आ जाएगा सॉल्युबिलिटी, यहाँ से सॉल्युबिलिटी आ जाएगा मेरे पास दो इंटू दस की घात माइनस पाँच। ठीक है, अगला वाला हमारे पास है एम थ्री एक्स टाइप का, एम थ्री एक्स टाइप का सॉल्ट है तो इसका केएसपी कैसे डिफाइन होगा भाई, केएसपी डिफाइन होगा सत्ताईस एस की पावर चार, सत्ताईस एस की पावर चार, तो यहाँ से कितना आ जाएगा ये सोलह, सत्ताईस दस की घात माइनस सोलह, तो ये कट जाएगा यहाँ से, यहाँ से मेरे पास कितना आ जाएगा भाई, ये कितना आ जाएगा मेरे पास, ये बराबर लिखा है ना, ढंग से लिखो थोड़ा, बराबर है ये, ठीक है। कितना आ जाएगा यहाँ से मेरे पास आ जाएगा एस की पावर चार, तो एस कितना आ जाएगा मेरे पास टेन की पावर माइनस चार। तो सॉल्युबिलिटी तुम्हारे पास आ गई है। सबसे ज्यादा सॉल्युबल कौन है मेरे पास, सबसे ज्यादा सॉल्युबल है मेरे पास एम एक्स, फिर उसके बाद एम थ्री एक्स, और सबसे लीस्ट जो सॉल्युबल है मेरे पास वो सॉल्युबल है सबसे एम एक्स टू। तो मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा, मेरे पास जो आंसर आ जाएगा सॉल्युबिलिटी से कंपेयर कर सकते हो, मेरे पास जो आंसर आ जाएगा वो डी आंसर मेरे पास आ जाएगा। JEE Advanced 2008 का सवाल है। इस लेवल के सवाल JEE Advanced के अंदर पूछे जा रहे हैं। अभी तो 2023 का भी एक सवाल है, कहोगे सर इतना आसान सवाल, in a saturated solution of AgCl जिसका केएसपी हमें गिवन है 0.1 मोल CuCl ऐड किया है हम लोगों ने, ठीक है, और पूछा है resultant concentration of Ag plus in the solution is given is something like this, X की वैल्यू हमें बतानी है। तो देखो हमारे पास ये सवाल सल किसका है, साइमल्टेनियस सॉल्युबिलिटी का। किसका सवाल है, साइमल्टेनियस सॉल्युबिलिटी का सवाल है, ठीक है। साइमल्टेनियस सॉल्युबिलिटी का देखो CuCl में मेरे पास अगर मैं Cl माइनस की बात करूं, आ, इसका कम है केएसपी, मतलब Cl माइनस ज्यादा टूट रहा होगा यहाँ से, तो यहाँ से मैं Cl की कंसंट्रेशन अगर निकालूं तो under root of KSP CuCl आ जाएगी क्या, कितना आ जाएगा ये ten to the power minus three, ten to the power minus three. तो ये मेरे पास Cl का कंसंट्रेशन सारा सारा कहां से आ रहा होगा, बीइंग लेस, मेरे पास क्या है इसका केएसपी लेस है तो ज्यादा टूट रहा होगा, ठीक है ना। तो ये सारा सारा Cl माइनस कहां से आ रहा होगा, CuCl से। तो अब तो बहुत आसान हो गया ये केएसपी लिखना, केएसपी मेरे पास आ जाएगा कितना, Ag प्लस का कंसंट्रेशन, Cl माइनस का कंसंट्रेशन मुझे पता है कहां से आएगा, ये आएगा ten to the power minus three, KSP इसका गिवन है कितना one point six into ten to the power minus ten, यहां से कितना आएगा Ag प्लस का कंसंट्रेशन, और इसका कंसंट्रेशन कितना है ten to the power minus three, यहां से Ag प्लस का कंसंट्रेशन कितना निकल कर आएगा, Ag प्लस का कंसंट्रेशन यहां से निकल कर आएगा one point six into ten to the power minus seven. तो आंसर जो मुझे x की टर्म्स में देना था one point six into ten to the power minus x, तो मेरे पास x की वैल्यू कितनी है सेवन। JEE Advanced 2011।
दो दो लाइनों के सवाल आयनिक से। सर फंडामेंटल इतना आसान है ना आयनिक का कि अगर आप फंडे क्लियर हो तो आप दो लाइन से ज्यादा दिमाग, मतलब दिमाग चलाना है, पेन नहीं, सिद्धांत ये है आयनिक के अंदर। चलिए अगला सवाल देखते हैं। आ, ये आपके पास किसका है, कॉमन आयन इफेक्ट का है सवाल है सॉल्युबिलिटी के ऊपर। The KSP of Ag2CrO4 is इतना, ठीक है ना भाई। चलिए Ag2CrO4 को तोड़ते हैं, कैसे टूटेगा ये, twice of Ag plus plus CrO4 two minus. अब यहां से अगर मैं AgNO3 डालूंगा तो देखो ये अगर मैं इसकी सॉल्युबिलिटी ले लेता हूं कितनी है, ये हो जाएगी टू एस और ये हो जाएगी एस। अब यहां पर मेरे पास जैसे मैंने AgNO3 डाला, AgNO3 डाला, ये Ag प्लस और NO3 माइनस में टूटा, तो यहां पर ये 0.1 है, यहाँ पर भी ये 0.1 से ऐड हो जाएगी, यहाँ से 2S से ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो अब मेरे पास जो सॉल्युबिलिटी है, सॉल्युबिलिटी S की देखो बहुत लेस होगी Ag2CrO4 की अगर मैं बात करूंगा तो अगर मैं यहां पर सीधा सीधा 2S प्लस वन को, सीधा सीधा 2S प्लस 0.1 को, सॉरी 2S प्लस 0.1 को, 2S प्लस 0.1 को मैं ऑलमोस्ट इक्वल टू लिख सकता हूं 0.1, 2S प्लस 0.1 को। तो अब यहां से मैं अगर KSP लिखने जाऊंगा तो KSP कैसे लिखूंगा, Ag प्लस की कंसंट्रेशन का स्क्वायर और CrO4 टू माइनस की कंसंट्रेशन, ठीक है ना। तो हमारे पास क्या है, सॉल्युबिलिटी हमें फाइंड करनी है, यानी हमें S की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ हमारे, हमारे पास कितना है KSP बाय हमारे पास Ag प्लस की कंसंट्रेशन आ जाएगी क्या, Ag प्लस का कंसंट्रेशन का स्क्वायर जो कि हमें पता है कितनी आ रखी है 0.1 का स्क्वायर, ये हमारे पास क्या आ जाएगी, सॉल्युबिलिटी आ जाएगी CrO4 टू माइनस की कंसंट्रेशन है, इसकी जगह मैं S भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ से S कितना आ जाएगा मेरे पास, S आ जाएगा मेरे पास, KSP का वैल्यू कितना है 1.1 point into ten to the power minus twelve, और यहाँ से मेरे पास कितना आ जाएगा ये 0.1 इंटू 0.1, ये कितना आ जाएगा, सॉल्युबिलिटी मेरे पास आ जाएगी 1.1 point one into ten to the power minus ten, ठीक है। तो यानी आंसर मेरे पास आ जाएगा बी। आसान सवाल था, साइमन, आ, मेरे पास किसका common ion effect on solubility का सवाल था, JEE Advanced 2013 का सवाल था, JEE Advanced 2013 का सवाल था, फंडामेंटल सवाल था। JEE Advanced के सवाल पुराने पुराने क्यों लिए हैं, क्योंकि इससे हमें आइडिया लग जाता है, स्टैंडर्ड सवाल है कि सॉल्युबिलिटी के अराउंड कहां कहां पूछ रहा है, सॉल्युबिलिटी के अराउंड कहां कहां से ये सवालों को पूछ रहा है, सवालों को लेना चाह रहा है, सवालों की बात कर रहा है। अगला सवाल देखते हैं, अच्छा सवाल है, पढ़ो सवाल को, सवाल को पढ़ो। An acidified solution of 0.05 molar of Zn2 plus is saturated with 0.1 molar H2S. What is the minimum molar concentration of H plus ion required to prevent the precipitation of ZnS? ठीक है, बिल्कुल सही बात है। KSP ZnS का दे रखा है हमें, ओवरऑल डिसोसिएशन K नेट का दे रखा है हमें कितना, 1.1 into ten to power minus twenty one. तो देखो हम यहां से ZnS टूटेगा हमारे पास Zn प्लस टू और S2 माइनस के अंदर, तो यहां से KSP मेरे पास कितनी आ जाएगी, KSP आ जाएगी मेरे पास Zn प्लस टू और सल्फाइड आयन का कंसंट्रेशन मेरे पास Zn प्लस टू का Zn प्लस टू का कंसंट्रेशन मुझे पता है, तो क्या मेरे पास यहाँ से सल्फाइड आयन का कंसंट्रेशन निकल जाएगा KSP कितना आ जाएगा ये? केएसपी कितना दे रखा है भाई? केएसपी कितना दे रखा है मेरे पास? 1.25, 1.25 into ten power minus twenty two, और यहाँ से मेरे पास कितना आ जाएगा? जेड एन प्लस टू का कंसंट्रेशन दे रखा है 0.05, तो ये कितना आ जाएगा भाई? ये आ जाएगा मेरे पास, ये 10 ऊपर चला गया, 100 ऊपर चला गया और ये 100 नीचे आ गया, कितना आ जाएगा ये? ये कट जाएगा, क्या रहेगा 125 20 25, कितना आ जाएगा ये? एस टू माइनस का कंसंट्रेशन मेरे पास आ जाएगा 2.5 into ten to power minus twenty one. ये मेरे पास एस टू माइनस का कंसंट्रेशन निकल कर आया। हमें एच टू, हमें प्रेसिपिटेशन रोकना है, हमें प्रेसिपिटेशन को रोकना है तो मेरे पास क्या होना चाहिए? एस टू माइनस का कंसंट्रेशन को देख सकते हैं अपन सीधे सीधे यहाँ से, हमारे पास एच टू एस का कंसंट्रेशन दे रखा है, तो यहाँ पर अगर मैं जाऊँ, यहाँ पर अगर मैं जाऊँ तो एच टू एस कैसे टूट रहा होगा नेट तरीके से, two H plus plus S two minus के अंदर मेरे बच्चों, तो यहाँ से के अगर मैं लिखूँगा तो कितना लिखूँगा, एच प्लस का स्क्वायर एस टू माइनस की कंसंट्रेशन अपॉन एच टू एस की कंसंट्रेशन, के दे रखा है मुझे कितना, एक इंटू दस की घात माइनस इक्कीस, यहाँ से मेरे पास कितना रहेगा एच प्लस का स्क्वायर, यहाँ से रहेगा एस टू माइनस की कंसंट्रेशन दे रखी थी मुझे two point five, two point five into ten to power minus इक्कीस divided by H two S की कंसंट्रेशन स्टैंडर्ड कितनी दे रखी थी मुझे 0.1, तो ये कितना आ जाएगा भाई, ये 21 से यहाँ इधर कट जाएगा, ये आ जाएगा 0.125, तो यानी एच प्लस का कंसंट्रेशन मेरे पास कितना आ गया one by twenty five, H plus के स्क्वायर का, यानी एच प्लस का कंसंट्रेशन कितना आ गया मेरे बच्चों one by five, H plus का कंसंट्रेशन कितना आ गया मेरे पास वन बाई फाइव, यानी मेरे पास एच प्लस का जो मिनिमम कंसंट्रेशन है to prevent the precipitation of Z N S वो कितना है 0.2 मोलर है। अगर मैं पी इतना एच प्लस का कंसंट्रेशन मेंटेन रखूँगा तो मेरे पास जेड एन एस का जो प्रेसिपिटेशन है वो नहीं होगा। बात समझ में आती है किस तरह से इस सवाल को डील किया, कैसे इस सवाल को सोचा समझा। ये भी हमारे पास पुराना JEE Advanced का सवाल है, रिसेंट JEE Advanced 2020 का सवाल है, ठीक है, JEE Advanced 2020 का सवाल है। अगला सवाल देखते हैं, the solubility of salt of weak acid A B जिसका पीएच दे रखा है 3 फिक्स है, ठीक है, और y into ten power minus three mole per litre solubility है, वैल्यू दे रखी है ए बी की। अच्छा JEE Advanced का सवाल है, केएसपी दे रखा है, आयोनाइजेशन कांस्टेंट दे रखा है मुझे एबी का। तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, इनिशियली क्या दे रखा है मुझे, इनिशियली क्या दे रखा है मुझे, बात करना शुरू करते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर मेरे पास ए बी है, एक्वस एच पॉजिटिव जिसका कंसंट्रेशन फिक्स है, रिएक्ट करता है, यहाँ पर बनाता है एच ए और ए पॉजिटिव। इनिशियली, इनिशियली ये दे रखा है एक्स और इसका कंसंट्रेशन तो फिक्स दे रखा है ten to power minus three. Final क्या होता है, यहाँ से ये घुलता है एक्स माइनस एस, यहाँ पर बनाता है ये एस और यहाँ पर बनाता है ये एस। अगर मैं इनिशियली देखूँ बच्चों, इनिशियली देखूँ तो मेरे पास, अगर मैं देखूँ बच्चों, अगर मैं इसका केएसपी लिखूँगा, केएसपी क्या लिखाएगा, केएसपी लिखाएगा मेरे पास H positive, sorry A positive ए पॉजिटिव का कंसंट्रेशन और बी नेगेटिव का कंसंट्रेशन। और यहाँ पर मेरे पास अगर बच्चों मैं के देखूँ तो के कैसे लिखाएगा, एच पॉजिटिव का कंसंट्रेशन, बी नेगेटिव का कंसंट्रेशन अपॉन एच बी का कंसंट्रेशन। यहाँ से अगर मैं इसको इक्वेशन वन मान लेता हूँ, यहाँ से इसको मैं इक्वेशन वन मान लेता हूँ, इसको इक्वेशन वन मान लेता हूँ, इसको इक्वेशन टू मान लेता हूँ, डिवाइड कर देता हूँ इसको, तो यहाँ से मेरे पास K S P by K A जो आ जाएगा, अगली जगह है क्या मेरे पास, हाँ बहुत जगह है, K S P by K A जो आ जाएगा मेरे पास कितना आ जाएगा, ये यहाँ से, यहाँ से आ जाएगा मेरे पास, ये कट जाएगा मेरे पास, ये बनेगा मेरे पास ए पॉजिटिव, ये मेरे पास एच बी बन जाएगा ना, सॉरी ये मेरे पास बन जाएगा एच बी, तो ये मेरे पास ऊपर बन जाएगा कितना, ए पॉजिटिव एच बी की कंसंट्रेशन अपॉन एच प्लस की कंसंट्रेशन फिक्स, बाकी कट जाएँगे। यहाँ से मेरे पास इसको इधर भेज देता हूँ तो K S P into H positive की कंसंट्रेशन जो कि फिक्स है क्वेश्चन में गिवन है अपॉन के ए। यहाँ से मेरे पास ये कितना दे रखा है भाई, ये घुलेगा, ये घुलेगा, ये एस और एस सॉल्युबिलिटी, यानी यहाँ से एस स्क्वायर, तो यहाँ से के एस पी मुझे पता है क्वेश्चन में गिवन है कितना, के एस पी गिवन है two into ten to the power minus ten into ten to the power minus three divided by K कितना गिवन है, के गिवन है one into ten to the power minus eight, तो यहाँ से कितना आ जाएगा ये एस स्क्वायर, और एस के लिए सॉल्व करूँगा तो ऊपर देखो अट्ठारह तेरह बना, तेरह में से आठ गए, आठ पाँच तेरह, तेरह, तो यहाँ से देखो कितना आ जाएगा ये, हमें तीन इंटू तीन की टर्म्स बताना है ना, तो देखो आठ अट्ठारह हुआ ऊपर तेरह और पाँच, तो यानी दो इंटू दस की घात माइनस पाँच बना, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एस स्क्वायर, यानी एस स्क्वायर को हम लोग लिख सकते हैं बीस इंटू दस की घात माइनस छः, और यहाँ से एस को हम लोग लिख सकते हैं under root twenty into ten to the power minus three in और अंडर रूट ट्वेंटी को सॉल्व करूँगा तो फाइव से तो कम आएगा, तो कितना कितना आ रहा है यहाँ से सॉल्युबिलिटी अगर आप निकालेंगे, सॉल्युबिलिटी आपकी निकल के आएगी four point four seven into ten to the power minus three. तो जो यहाँ से ये वाई की जो वैल्यू थी ना, किसकी वैल्यू पूछा था, वाई की जो वैल्यू पूछा था वो कितनी आ रही है, ये मेरा वाई है, ये मेरा क्या है, वाई है, तो वाई की वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, वाई की जो वैल्यू आ रही है वो four point four seven into ten to power minus three आ रही है। अगला सवाल देखते हैं, concentration of H two S O four and N two S O four दे रखी है हमें, एच टू एस ओ फोर की कंसंट्रेशन मुझे दे रखी है वन मोलर, N A two S O four की जो कंसंट्रेशन मुझे दे रखी है वो दे रखी है one point eight into ten to the power minus two molar, ठीक है। Respectively molar solubility of the PbSO4 in the same solution, same solution में हमने PbSO4 डाला, साइंटिफिक नोटेशन में हमें वैल्यू ऑफ वाई बतानी है। बहुत आसान सवाल है ये। एच टू एस ओ फोर को अगर आप तोड़ेंगे, एच टू एस ओ फोर को अगर आप तोड़ेंगे तो ये आपके पास जाएगा H प्लस और H S O four minus के अंदर, H S O four minus के अंदर इसका कंसंट्रेशन आपके पास आएगा वन और मोलर और वन मोलर, क्योंकि के वन बहुत लार्ज दे रखा है। और H S O four minus आपके पास टूटेगा, ये टूटेगा आपके पास किसमें, ये टूटेगा आपके पास H प्लस और S O four two minus के अंदर, S O four two minus के अंदर। यहाँ पर आपके पास जो के टू की वैल्यू दे रखी है, के टू की जो वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है, के टू की वैल्यू दे रखी है हमारे पास कितनी, हमारे पास वैल्यू दे रखी है one point two into ten to the power minus two. अब यहाँ से देखो मेरे पास सेम तरह से N A two S O four भी टूटता है। N A two S O four कैसे टूटेगा, N A two S O four मेरे पास टूटेगा Two N A plus plus S O four two minus के अंदर। S O four two minus का जो कंसंट्रेशन है मेरे पास, S O four two minus का कंसंट्रेशन है, यहाँ से बैकवर्ड जाएगा ये, ये हो जाएगा मेरे पास वन और ये हो जाएगा मेरे पास कितना जीरो पॉइंट जीरो एट हो जाएगा ये कंसंट्रेशन मेरे पास, जीरो पॉइंट सॉल्ट से जो कंसंट्रेशन आएगा जीरो वन एट, यहाँ से जो मेरे पास कंसंट्रेशन आएगा one point eight into ten minus two, ये कंसंट्रेशन हो जाएगा मेरे पास, ये कितना हो जाएगा zero point zero three six. N A two S O four का कंसंट्रेशन मुझे क्वेश्चन में ही गिवन है, तो ये रिएक्शन बैकवर्ड आएगी, ये वन माइनस ए होगा, ये भी वन माइनस ए होता है, ले लेते हैं यहाँ से, ये अपने पास घटेगा, यहाँ पे वन प्लस ए बन जाएगा। तो यहाँ से अगर मैं के टू निकालूंगा बच्चों, तो के टू जरा देखो, one minus A almost equals to A ले लेते हैं हमारे पास, तो हमारे पास के ए टू जो आ जाएगा वो आ जाएगा मेरे पास कितना, zero point zero one eight minus A into one minus A upon one plus A. हमारे पास इसको हमने ऑलमोस्ट इक्वल्स टू वन ले लिया, कट जाएगा वन माइनस ए और इज इक्वल्स टू वन और वन प्लस ए बहुत छोटा है ऑलमोस्ट इक्वल्स टू वन। तो यहाँ से हमारे पास कितना दे रखा है, ये के टू दे रखा है मुझे कितना, ये दे रखा है मुझे one point two into ten to the power minus कितना टू, और यहाँ से zero point zero one eight into ये आ जाएगा माइनस ए, तो यहाँ से ए कितना निकल कर आएगा, ये निकल कर आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो सिक्स, ये मेरे पास निकल कर आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो सिक्स निकल कर आएगा zero point zero zero six molar. तो मेरे पास क्या ए निकल कर आ जाएगा भाई, क्या मेरे पास एस सल्फेट आयन की कंसंट्रेशन निकल कर आ जाएगी, ये कितनी निकल कर आएगी zero point zero one two molar निकल कर आ जाएगी। मेरे पास सल्फेट आयन की कंसंट्रेशन मेरे पास निकल कर आ गई है। तो क्या मैं अब PbSO4 की सॉल्युबिलिटी को निकाल सकता हूं? बिल्कुल निकाल सकता हूं। PbSO4 की सॉल्युबिलिटी निकालने के लिए देखो PbSO4 टूटेगा मेरे पास Pb प्लस टू और SO4 to minus के अंदर, तो Pb प्लस टू और SO4 to minus के अंदर टूटेगा, तो सॉल्युबिलिटी इसकी एस, इसकी कितनी है, इसकी सॉल्युबिलिटी है zero point zero one two molar. तो यहाँ से मेरे पास KSP कितना दे रखा है भाई, KSP दे रखा है, KSP S, यहाँ से मेरे पास प्लस एस जो आएगी वो लगभग लगभग नेग्लेक्ट कर सकते हैं हम लोग zero point zero one two molar. तो यहाँ से मेरे पास KSP कितना दे रखा है, मेरे पास दे रखा है KSP one point six into ten to the power minus eight divided by zero point zero one two को मैं लिख सकता हूँ one point two into ten to the power minus two, तो यहाँ से सिक्स आ जाएगा। और हमें तो आंसर किसके टर्म्स में देना था, साइंटिफिक नोटेशन के टर्म्स में देना था ना, तो हमें हमारे पास कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा कितना, ये फोर बाई थ्री मतलब one point three three into ten to the power minus six. तो हमारे पास ये हो जाएगा एक्स और ये हो जाएगा हमारे पास वाई। तो हमारे पास वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वाई की वैल्यू हमारे पास छह आ जाएगी। JEE Advanced 2022 का सवाल है, इतना आसान सवाल कहाँ मिलेगा आपको, इतना आसान सवाल कहाँ मिलेगा। एक और बेहतरीन और एक खूबसूरत सवाल है, JEE Advanced का ही सवाल है, बताऊंगा नहीं कब का ईयर है, तुम गेस करो और देखो दो लाइनों का सवाल है। On decreasing pH from seven to two, the solubility of sparingly soluble salt of MX weak acid है MX of a weak acid HX increase from 10 to the power minus 4 liter to 10 to the power minus 3 mole per liter. PK value बतानी है HX की, PK वैल्यू बतानी है HX की। तो देखो हमारे पास MX कैसे टूटेगा, MX टूटेगा हमारे पास M प्लस में और x माइनस के अंदर। अब ध्यान से देखना है यहाँ पर, ये सॉल्युबिलिटी बनी यहाँ से S, यहाँ से S। अब यहाँ पर क्या होगा, ये x माइनस क्या करेगा, H प्लस से रिएक्ट करेगा और H प्लस का concentration is fixed, H plus का कंसंट्रेशन इज फिक्स। देखो फिक्स है ना कंसंट्रेशन, दोनों डेटा पॉइंट्स के लिए H प्लस का कंसंट्रेशन फिक्स है, तो it is a buffer solution हमारे पास बनाएगा यहाँ पे HX, तो यहाँ पर हमारे पास ये वन बाय के हो जाएगा। यहाँ से मेरे पास आएगा S माइनस एक्स, हमारे पास यहाँ से C माइनस एक्स भी आएगा, पर ऑलमोस्ट H प्लस का कंसंट्रेशन उसने फिक्स दे रखा है। यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये x आ जाएगा और यहाँ से ये x माइनस एक्स हो जाएगा। अगर मैं फर्स्ट वाले के लिए केएसपी लिखता हूँ, बड़े ध्यान से सवाल को सुनना और समझना। फर्स्ट वाले के लिए मैं अगर केएसपी लिखता हूं तो केएसपी कैसे लिखूंगा, केएसपी लिखूंगा मैं m प्लस का कंसंट्रेशन x माइनस का कंसंट्रेशन, यहां से क्या आ जाएगा भाई S into S minus X, equation one. और यहां से देखो, यहां से देखो कितना आ जाएगा ये, यहां से मेरे पास आ जाएगा k आ जाएगा क्या मेरे पास यहां से। अब इन दोनों इक्वेशंस को जोड़ देता हूं, ये इक्वेशन वन है मेरी, ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, दोनों इक्वेशंस को जोड़ देता हूं मैं, दोनों इक्वेशंस को जोड़ देता हूं। देखो एक पैरेलल इक्वेशन तो कट जाएगी मेरे पास, ये कट जाएगी सीधा सीधा, ये सीधा सीधा कट जाएगी। मेरे पास क्या बनेगा रिजल्टेंट, मेरे पास बनेगा mx बनेगा मेरे पास H प्लस से रिएक्ट करता है, बनाता है मेरे पास क्या बनाता है मेरे पास ये m प्लस, m प्लस जिसकी सॉल्युबिलिटी दे रखी है, और HX बनाता है x, और ये हो जाएगा मेरे पास S, और ये हो जाएगा मेरे पास कितना, ये हो जाएगा मेरे पास C almost C minus X, या फिर ऑलमोस्ट इक्वल्स टू C लिख देते हैं इसको। अगर मैं यहाँ से इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो इनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट भी मल्टीप्लाई होंगे, इनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट भी मल्टीप्लाई होंगे, तो यहाँ से क्या आएगा K S P into one by K A is equals to कितना, इज इक्वल्स टू देखो यहाँ पे, यहाँ पे कितना m प्लस का कंसंट्रेशन अपॉन x का कंसंट्रेशन कितना है भाई, क्या है एच एक्स का कंसंट्रेशन है हमारे पास, डिवाइडेड बाय कितना आ जाएगा, यहां से H प्लस का कंसंट्रेशन आ जाएगा, यहां से मेरे पास कितना आ जाएगा ये K S P into H plus का कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय के, और यहां से मेरे पास आ जाएगा ये M प्लस का कंसंट्रेशन सॉल्युबिलिटी x, और ये x हो जाएगी, ये इक्वेशन टू हो जाएगा। इक्वेशन वन मेरे पास क्या थी, इक्वेशन वन थी मेरे पास K S P is equals to S into S minus X. Equation two और वन को ऐड कर दो, इक्वेशन टू प्लस इक्वेशन वन को ऐड कर दो, इक्वेशन टू प्लस इक्वेशन वन को ऐड कर दो तो ये तो घट जाएगा। यहां पर मेरे पास क्या बनेगा, यहां पर मेरे पास बनेगा केएसपी, यहां पर क्या बन जाएगा मेरे पास केएसपी H प्लस का concentration upon K plus KSP, और यहां पर मेरे पास बन जाएगा क्या, यहां पर मेरे पास बन जाएगा एस स्क्वायर, यहां पर क्या बन जाएगा मेरे पास एस स्क्वायर। तो यहां से मेरे पास जो सॉल्युबिलिटी का फॉर्मूला निकल कर आएगा for this type of salt, वो निकल कर आएगा S is equals to, common ले लिया है मैंने केएसपी, केएसपी मैंने कॉमन ले लिया, ध्यान देना बात को, सुनना और समझना। केएसपी मैंने ले लिया है कॉमन, यहां से मेरे पास बनेगा फॉर्मूला वन प्लस एच प्लस का कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय के। देखो तुम्हारे पास सॉल्युबिलिटी के दो डेटा पॉइंट्स हैं, सॉल्युबिलिटी के दो डेटा पॉइंट्स हैं, ten to the power minus four है, ten to the power minus three, H plus के भी दो डेटा पॉइंट्स हैं, एच प्लस के भी दो डेटा पॉइंट्स हैं, तो तुम डायरेक्ट वैल्यू पुट कर कर यहां पर आंसर को निकाल सकते हो। तो चलिए मैं निकालता हूं आपके लिए, वैल्यूज को पुट करता हूं, सॉल्व करता हूं आपके लिए। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, और ये यकीन नहीं करोगे इस तरह का सवाल आपको एनसीईआरटी में देखने को मिल जाएगा। सेम इसी टाइप का सवाल आपको एनसीईआरटी में देखने को मिल जाएगा। तो ten to the power minus four, यहां पर हमारे पास कितना आ जाएगा KSP, ten to the power minus four पर सेवन है ना, दो डेटा पॉइंट बना रहा हूं मैं, ten to the power minus four, यहां पर मेरे पास क्या है one plus ten to the power minus seven divided by K, ठीक है, ten to the power minus three one plus ten to the power minus two divided by K, यहां पर साइड में केएसपी लिख देते हैं, केएसपी भी था, कट जाएगा पर KSP, KSP, equation three equation four, divide कर दीजिए दोनों इक्वेशन को, आपके पास पी के ए निकल कर आ रहा होगा, पी के ए निकल कर आ रहा होगा आपके पास, सॉरी के निकल कर आ रहा होगा आपके पास, पी के बोल रहा हूं डायरेक्ट, के निकल कर आ रहा होगा आपके पास, के निकल कर आ रहा है आपके पास ten to the power minus four, तो हमारे पास पी के कितना आ जाएगा, पी के आ जाएगा हमारे पास चार। कितना आंसर आ जाएगा, चार आंसर आ जाएगा। देख लो, लॉजिकल फंडामेंटल JEE Advanced 2023 अभी का कितना आसान सवाल है। अगर आप फंडामेंटल समझते हो कि कैसे हम सॉल्युबिलिटी को ऑब्जर्व करते हैं, क्लास में इस टाइप का डिस्कशन मैंने करा हुआ है कि किस तरह से इसकी सॉल्युबिलिटी को हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, दिस टाइप ऑफ सॉल्ट फिर इन अ बफर। ठीक है, चलिए एक बहुत अच्छा सवाल था, बहुत प्यारा सवाल था, ठीक है, JEE Advanced 2023 का सवाल था। सवाल की गंभीरता को महसूस कीजिए। अगला सवाल देखो क्या दे रखा है, at what pH the solubility of zinc hydroxide is minimum. कब मिनिमम सॉल्युबिलिटी ये रखता है, what is the minimum solubility, क्या मिनिमम सॉल्युबिलिटी है, पीएच पूछा और मिनिमम सॉल्युबिलिटी पूछा है। तो देखो जिंक हाइड्रोक्साइड की आपकी जो सॉल्युबिलिटी है दो हिस्सों में डिवाइडेड है, Zn plus two plus twice of OH minus, और यहां से आपके पास ZnOH whole twice जो है टू OH माइनस से रिएक्ट करता है, आपके पास बनाता है जिंक हाइड्रोक्साइड OH का फोर टू नेगेटिव। तो सॉल्युबिलिटी जो है वो डिवाइडेड है आपके पास Zn plus two के अंदर और डिवाइडेड है आपके पास इसके अंदर जिंक OH फोर टू माइनस के अंदर। इसका हमें क्या दे रखा है, इसका हमें दे रखा है क्या, के केएसपी दे रखा है इसका हमें, इसका हमें क्या दे रखा है, केएसपी दे रखा है, केएसपी दे रखा है हमें। तो केएसपी क्या हो जाएगा मेरे पास, यहाँ से केएसपी हो जाएगा मेरे पास zinc plus two upon OH minus का स्क्वायर, ठीक है। और यहां से मुझे क्या दे रखा है, यहां से मुझे दे रखा है केएफ, केएफ कितना दे रखा है भाई, जीरो पॉइंट वन टू, और केएफ की वैल्यू क्या होगी, यहां से केएफ होगा मेरे पास Zn OH का whole four two minus upon OH minus का स्क्वायर, क्या यही होगा? एक बार देख लो और समझ लो कि बोर्ड पे क्या लिखा है मैंने। एक बार देखो और समझो कि बोर्ड पे मैंने क्या लिखा है। क्या सॉलेबिलिटी जिंक प्लस टू और इन्हीं दोनों में है, Zn हाइड्रोक्साइड, जिंक हाइड्रोक्साइड की सॉलेबिलिटी इन दोनों कंपोनेंट्स के अंदर डिवाइडेड है, ठीक है ना, इन दोनों कंपोनेंट्स के अंदर डिवाइडेड है। और हमारे पास केएसपी दे रखा है और हमारे पास केएसपी, तो क्या यहाँ Zn प्लस टू का कंसंट्रेशन निकाल सकता हूँ यहाँ से, यहाँ से देखो इस वाली इक्वेशन से, इस वाली इक्वेशन से देखो तो मैं सॉलेबिलिटी के लिए बच्चों Zn प्लस टू का कंसंट्रेशन यही लिखूंगा, केएसपी अपॉन केएसपी, सॉलेबिलिटी क्या लिखूंगा मैं, केएसपी अपॉन OH माइनस का स्क्वायर, ठीक है, प्लस KF के लिए क्या लिखूंगा भाई, यहां से जिंक हाइड्रोक्साइड के लिए क्या लिखूंगा मैं, KF into OH minus का square, KF into OH minus का स्क्वायर, क्या यही लिखूंगा क्या, क्या यही लिखूंगा क्या? अब मेरे पास सॉलेबिलिटी को मैक्सिमम करना है, सॉलेबिलिटी को मैक्सिमम करना है, क्या करना है भाई, सॉलेबिलिटी को मुझे मैक्सिमम करना है, क्या करना है, सॉलेबिलिटी को मैक्सिमम मुझे करना है, तो यहां से ds by d OH minus को जीरो कर दिया जाए, तो यहां से कितना कितना बनेगा देखो, यहां से मैं इसको डिफरेंशिएट करता हूं, माइनस के एस पी टू, यहां से OH माइनस का cube plus two K F O H minus, यहां से मेरे पास कितना बन जाएगा, ये टू से तो टू कैंसिल आउट हो जाएगा, यहां से मेरे पास बनेगा OH माइनस का क्यूब, डायरेक्टली इसको जीरो कर दिया मैंने, ठीक है ना, डायरेक्टली इसको जीरो कर दिया, थोड़ा अच्छे तरीके से लिख देता हूं, डी एस, ठीक है, ठीक है, यहां पर मेरे पास क्या बनेगा, OH माइनस की पावर चार is equals to K S P by K F, यहां से कितना आएगा मेरे पास, K S P by K F cut जाएगा, पॉइंट वन टू सत्रह सोलह, ten to the power minus sixteen, तो यहां से मेरे पास OH माइनस कितना निकल कर आएगा, OH माइनस निकल कर आएगा मेरे पास, OH माइनस निकल कर आएगा मेरे पास कितना, OH माइनस निकल कर आएगा ten to the power minus four, तो मेरे पास POH निकल कर कितना आएगा चार, मेरे पास पीएच निकल कर कितना आएगा टेन। सॉलेबिलिटी के लिए आपको सारा डेटा मैंने खुद ही लिख दिया है। सॉलेबिलिटी के लिए अगर आपको निकालनी है सॉलेबिलिटी, तो यहां पर आपको वैल्यूज पुट करनी पड़ेगी सॉलेबिलिटी के लिए। केएसपी की वैल्यू पता है, OH माइनस की वैल्यू मैंने खुद ने निकाल कर दे दी, केएफ की वैल्यू पता है, OH माइनस की वैल्यू मैंने निकाल कर दे दी है। तो वैल्यूज को पुट करोगे तो जो आपके पास आंसर निकल कर आएगा वो आंसर आपके पास ए निकल कर आएगा। कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। सॉलेबिलिटी दस आंसर दे रहा है ना, दस आंसर दे रहा है, तो हमारे पास सॉलेबिलिटी निकालने के लिए हमको डेटास को पुट करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं आपके लिए रख देता हूँ, डेटास को रख देता हूँ, तुम बाद में कहोगे नहीं कि सर आपने डेटास नहीं रखे मेरे, हमारे लिए हम कैसे सॉल्व करें। यहाँ पे सॉलेबिलिटी जिंक प्लस के डेटा के लिए केएसपी अपॉन OH माइनस का स्क्वायर, तो यानी one point two into ten to power minus seventeen upon OH minus का स्क्वायर मतलब ten to power minus eight plus K F zero point one two ten to power minus eight. Solve कर लीजिएगा इसको, आपको सॉलेबिलिटी मिल जाएगी। सॉल्व कर लीजिएगा इसको, आपको सॉलेबिलिटी मिल जाएगी डायरेक्ट, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल क्या कहता है बच्चों मेरे, अच्छा सवाल है, पढ़ो इस सवाल को और सवाल को समझो। सवाल कह रहा है अ जीरो पॉइंट, मैं बहुत अच्छे अच्छे से पढ़ूंगा इस सवाल को और समझूंगा। A 0.1 molar solution of copper NH3 positive is stirred with an excess potassium cyanide sufficient to convert all the ammonium complex into the corresponding cuprocyanide complex, ठीक है, and in addition to provide the solution with an excess Cn minus concentration जिसकी दे रखी है 0.2 मोलर, ठीक है। पहली बात हमें समझ में आती है कि इसको हमने पोटेशियम साइनाइड के अंदर घोला तो ये वाला कॉम्प्लेक्स मिल गया, ठीक है, इस कॉम्प्लेक्स का एग्जिस्टेंस खत्म हो चुका है, ठीक है, ठीक है। और Cn minus की जो कंसंट्रेशन हमें दे रखी है वो 0.2 मोलर दे रखी है। Calculate the pH maximum of the solution to final solution treated with hydrogen sulfide to maintain precipitation of cuprous sulfide prevented, ठीक है ना। क्यूप्रस सल्फाइड का हमें प्रिवेंशन क्या करना है, रोकना है। और डेटा दे रखा है CuSO4 का हमें इंस्टेबिलिटी कांस्टेंट दे रखा है, K ओवरऑल दे रखा है हमें और KSP दे रखा है हमें। तो बड़ा आसानी से मुझे लगता है सॉल्व हो जाएगा। अगर आपने इस तरह के क्वेश्चंस को नहीं सॉल्व किया है तो this type of questions can be asked in advance. इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इस थीम का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए शुरू करते हैं भाई। हमारे पास कॉपर प्लस है, फोर सी एन माइनस से रिएक्ट करता है। स्टेबिलिटी कांस्टेंट हमें पता है क्या है, C U C N four minus. यहां से के अगर मैं लिखूंगा तो के कितना रहेगा, C U C N four minus upon copper plus two, और यहां से कितना रहेगा, सी एन माइनस की पावर चार। अब मुझे यहां से के स्टेबिलिटी है, के इंस्टेबिलिटी निकालना है, तो के इंस्टेबिलिटी वन बाई के हो जाता है। यहां से कॉपर प्लस का कंसंट्रेशन कितना आ जाएगा, कॉपर प्लस का कंसंट्रेशन आ जाएगा मेरे पास, वैल्यूज पुट करते हैं यहाँ पर, तो कॉपर प्लस यहाँ पर आ जाएगा C U, K instability, K instability C U C N C U, ध्यान से देखते जाओ और करते जाओ, C U C U C N whole four minus divided by C N minus की पावर चार। यहां से मेरे पास के इंस्टेबिलिटी कितना दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, 1.6 के इंस्टेबिलिटी दे रखा है मुझे, 6.4, 6.4 into ten to the power minus fifteen, और यहां से मुझे इसका कंसंट्रेशन भी दे रखा है, कितना दे रखा है 0.1, सारा सारा कन्वर्ट हो जाएगा ना, सारा सारा कन्वर्ट हो जाएगा 0.1 डिवाइडेड बाय सी एन माइनस की पावर चार, मतलब दो टेन की पावर माइनस वन की पावर चार। जरा इसको सॉल्व करिए, कॉपर प्लस का कंसंट्रेशन आपको मिलेगा यहाँ से, क्यूप्रस का कंसंट्रेशन मिलेगा। जरा सॉल्व करिए तो इसको, जरा सॉल्व करिए तो इसको कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा मेरे पास 6.4, यानी यहाँ पर 634 into ten to the power minus fourteen, और यहाँ से मेरे पास आ जाएगा 2 की पावर 4, यानी बारह, दो दो चार दो आठ दो सोलह, कितना आ जाएगा यहाँ से 16 आ जाएगा, यहाँ पे फंडामेंटली 16 आ जाएगा, 16 और यहाँ पर टेन की पावर माइनस फोर, तो ये ऊपर गया, कितना बना यहाँ से, ये बन जाएगा मेरे पास कॉपर प्लस का कंसंट्रेशन 0.1 भी तो था, 0.1 को भूल गए अपन, 0.1, तो यहाँ से मेरे पास कितना बन जाएगा ये, ये मेरे पास बन जाएगा, ये तो चला जाएगा चार बार, चार बार चला जाएगा ये, ये हो जाएगा चार, जीरो पॉइंट टू है ना, तो ये हो जाएगा six point four, six point four यानी ये सिक्सटीन हो जाएगा, यहाँ पर सिक्सटीन हो जाएगा, सॉरी ये सिक्सटीन हो जाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन करिएगा आप लोग भी मेरे साथ में और मुझे बताइए कितना निकल कर आ रहा है ये, कैलकुलेशन करिएगा जरा फटाफट, मुझे बताइए कि कितना निकल कर आ रहा है। ये सिक्सटीन हो जाएगा, इस सिक्सटी फोर को कन्वर्ट किया सिक्सटीन, सिक्सटीन इसको नीचे भेज देते हैं पूरी तरह से, ये टेन, तो ये सेवनटीन हो जाएगा, सेवनटीन में से फोर गए, सेवनटीन में से फोर गए थर्टीन, तो यहाँ से कितना रहेगा four into ten to the power minus thirteen molar मेरे पास कॉपर प्लस का कंसंट्रेशन आ रहा है, क्यूप्रस का कंसंट्रेशन मेरे पास आ रहा है। अब मेरे को क्या पूछा है, अब मेरे को क्या पूछा है भाई कि हाइड्रोजन सल्फाइड का कंसंट्रेशन कितना रखा जाए, हाइड्रोजन सल्फाइड का कंसंट्रेशन कितना रखा जाए, तो मेरे को केएसपी पूछा है, के सी एस टू माइनस का कंसंट्रेशन पूछा है, एस टू माइनस का कंसंट्रेशन, तो देखो कैसे निकलेगा, एच टू एस मेरे पास टूटेगा टू एच प्लस और एस टू माइनस के अंदर सी यू टू एस दे रखा है ना मुझे, मेरे को तो कॉपर प्लस मिल गया ना, सॉरी मुझे तो सल्फाइड आयन का कंसंट्रेशन निकालना है फॉर प्रेसिपिटेशन, सल्फाइड आयन का कंसंट्रेशन निकालना है फॉर प्रेसिपिटेशन, तो यहां से मैं सी यू टू एस को अगर तोड़ूंगा तो कैसे टूटेगा ये, two C U plus plus S two minus, यहां से कितना आ जाएगा ये, यहां से मेरे पास एस टू माइनस का जो कंसंट्रेशन आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, डायरेक्ट लिख देता हूँ, K S P upon copper plus की कंसंट्रेशन का स्क्वायर। के एस पी कितना दे रखा है मेरे पास, के एस पी दे रखा है मुझे two point five six, two point five six into ten to the power minus twenty seven divided by copper plus की कंसंट्रेशन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह, और ये हो जाएगा मेरे पास कितना, तेरह का छब्बीस, छब्बीस, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा मेरे पास सोलह दो सौ छप्पन होता है ना ये, ये नीचे भेज देते हैं इसको, इधर हो जाएगा हंड्रेड ऐड, तो यहां से कितना आ जाएगा मेरे पास, छब्बीस में से दो चलेगा चौबीस, तो ये दो सौ छप्पन डिवाइडेड बाय सोलह इंटू दो सौ छप्पन डिवाइडेड बाय सोलह इंटू छब्बीस, और ये नीचे चौबीस बनेगा, चौबीस सत्ताईस, ten to the power minus three, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरे पास सिक्स वन पॉइंट सिक्स, ये हो जाएगा sixteen into ten to the power minus three molar. अब मुझे एच टू एस का क्या निकालना है, प्रेसिपिटेशन निकालना है, एच टू एस का मिनिमम पीएच निकालना है जिससे प्रेसिपिटेशन हमारे पास प्रिवेंट हो सके। मिनिमम सॉरी मिनिमम क्या बोल रहा था मैं, मिनिमम हाइड्रोजन सल्फाइड का प्रेसिपिटेशन, जिसे हम लोग मिनिमम हाइड्रोजन सल्फाइड का प्रेसिपिटेशन जिसे हम लोग मेंटेन कर सके, मैक्सिमम पीएच क्या निकालनी है हमें, मैक्सिमम पीएच, मैक्सिमम पीएच निकाल सकते हैं जिससे हमें प्रेसिपिटेशन रोकना है, जिससे हमें क्या करना है, प्रेसिपिटेशन रोकना है। तो थोड़ा सा और बात करते हैं, थोड़ी सी और बात करते हैं। हमारे पास सल्फाइड आयन का कंसंट्रेशन आ गया, हमारे पास सल्फाइड आयन का कंसंट्रेशन आ गया, हमारे पास क्या आ चुका है, कॉपर प्लस का कंसंट्रेशन आ चुका है। अब मुझे क्या करना है, एच टू एस के कंसंट्रेशन को देखना है। एच टू एस को देखना था ना हमें, एच टू एस को देखना भूल गए अपन। चलो भाई देखते हैं, एच टू एस को देखते हैं, यहां से देख लेते हैं एच टू एस को। एच टू एस क्या कह रहा है भाई हमारे सामने, यहां पर हमारे पास एच टू एस जो है टूट रहा होगा, हमारे पास टू एच प्लस के ओवरऑल दे रखा है हमें, एस टू माइनस की कंसंट्रेशन दे रखी है, तो के ओवरऑल कितना दे रखा है मुझे, के ओवरऑल दे रखा है मुझे one point six into ten to power minus twenty one. यहां से मुझे एच प्लस का स्क्वायर, मिनिमम कंसंट्रेशन चाहिए, सल्फाइड आयन की मिनिमम कंसंट्रेशन मुझे मिल चुकी है प्रिवेंशन को रोकने के लिए। कितनी आई थी भाई सल्फाइड आयन की कंसंट्रेशन मेरे पास कितनी आई थी, एस टू माइनस की one point six sixteen into ten to power minus three, कितना था ये, sixteen into ten power minus three था ना, अपॉन एच टू एस की कंसंट्रेशन कितनी थी मेरे पास 0.01। यहां से मैं सॉल्व करूंगा तो जो मेरे पास H प्लस का स्क्वायर निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा मेरे पास H प्लस का जो कंसंट्रेशन निकल कर आएगा वो ten to the power minus ten निकल कर आएगा, तो जो पीएच निकल कर आएगी मेरे पास वो निकल कर आ जाएगी 10। तो मिनिमम पीएच 10 होनी चाहिए हमारे पास प्रिवेंशन को रोकने के लिए, हमारे पास किसकी <coughs> कॉपर सल्फाइड की प्रेसिपिटेशन को रोकने के लिए मिनिमम पीएच कितनी होनी चाहिए, 10 होनी चाहिए। इस थीम पर बेस सवाल आपको मिल सकता है। अगला सवाल करते हैं, an aqueous solution of 0.02 molar FeCl2, ठीक है भाई बिल्कुल इतना ले लेते हैं concentration, 0.05 molar FeCl3, solubility product of ferric hydroxide and ferric hydroxide, ferrous and ferric hydroxide as given, identify the current statement among the following regarding the किस पीएच पर प्रेसिपिटेशन हो रहा होगा। चलिए इसको सॉल्व करने से पहले ना मैं आपको एक केस दिखा देता हूं। Precipitation, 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 precipitation of ferric hydroxide, हमें Fe प्लस टू का कंसंट्रेशन क्वेश्चन में ही गिवन है, तो अब ये प्रेसिपिटेट होने के लिए OH माइनस का स्क्वायर हो जाएगा किसके बराबर, Ksp upon Fe plus two की कंसंट्रेशन की, Fe प्लस टू की कंसंट्रेशन की। तो यहां से मेरे पास कितना निकल कर आएगा भाई, ये ये निकल कर आएगा मेरे पास OH माइनस का जो स्क्वायर है, वैल्यूज को पुट करूंगा या under root Ksp upon Fe plus two की कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी ये, OH माइनस यहाँ से सॉल्व करेंगे तो वो जो OH माइनस का कंसंट्रेशन यहाँ से निकल कर आएगा, Ksp कितना दे रखा है यहाँ पे, Ksp दे रखा है मुझे 8 और 0.02, तो देखो कितना हो जाएगा 100 2 4 2 इंटू टेन पावर माइनस सेवन बनेगा क्या। यहां से अगर मैं सॉल्व करूंगा प्रेसिपिटेशन तो यहां से मैं पीओएच मैक्सिमम कितनी बोल सकता हूं, पीओएच मैक्सिमम मैं बोल सकता हूं कि यहां पर Fe हाइड्रोक्साइड के पीएच के प्रेसिपिटेशन कितनी हो जाएगी, सेवन माइनस लॉग टू मतलब सिक्स पॉइंट सेवन, और पीएच कितनी हो जाएगी फिर, पीएच मिनिमम कितनी हो जाएगी मेरे पास 7.3। यहां से precipitation, precipitation of FeOH whole thrice, precipitation of FeOH whole thrice कितना, कैसे लिखेंगे इसको, इसको लिखेंगे अपन, इसको लिखेंगे देखो कैसे, यहां पर भी आ जाएगा OH माइनस का cube is equal to KSP upon Fe plus three का कंसंट्रेशन। सॉल्व करोगे तो यहां पर जो OH माइनस का कंसंट्रेशन निकल कर आ रहा है वो निकल कर आ रहा है two into ten to the power minus nine. यहां से जो पीओएच निकल कर आएगी आपके पास, पीओएच मैक्सिमम जो निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी 8.3, और पीएच जो मिनिमम निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी आपके पास 5.3। अब देखो इसका प्रेसिपिटेशन इस चार्ट के अकॉर्डिंग तुम देख सकते हो, इस चार्ट के अकॉर्डिंग तुम देख सकते हो। तो हमारे पास देखो क्या है, एट पीएच 6 नाइदर, बिल्कुल सही बात है, पीएच 6 पर कोई प्रेसिपिटेट हमारे 9 पर कोई भी प्रेसिपिटेट नहीं हो रहा होगा, कोई भी प्रेसिपिटेट नहीं हो रहा होगा हमारे पास। एट पीएच 6 नाइदर FeOH और nor FeOH whole thrice will precipitate. pH 6 है तो पीएच मिनिमम मेरे पास कितनी होनी चाहिए, मेरे पास ये प्रेसिपिटेट हो रहा होगा, ये प्रेसिपिटेट हो रहा होगा। तो ये स्टेटमेंट क्या है, हमने क्या पूछा है, करेक्ट स्टेटमेंट, तो ये एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। ये क्या है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट, प्रेसिपिटेट हो रहा होगा बोला है, एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट, एक फॉल्स स्टेटमेंट है, ये भी एक फॉल्स स्टेटमेंट है, ठीक है ना। If the pH of the solution is between 5.3 and 7.3 only FeOH will be precipitated, बिल्कुल ठीक लिखा है, 5.3 से 7.3 के बीच में है तो बिल्कुल सही है। If pOH of the solution is between 6.7 and 8.7, हमारे पास सिर्फ कौन प्रेसिपिटेट करेगा, FeOH will precipitate, नहीं गलत देख रखा है, देखो देख लो, you can see it here, ठीक है ना। तो हमारे पास आंसर कौन सा हो जाएगा, हमारे पास आंसर हो जाएगा, ये भी फॉल्स स्टेटमेंट है, हमारे पास आंसर जो हो जाएगा हमारे पास सी आंसर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल क्या कह रहा है, अब बफर सॉल्यूशन ऑफ 0.25 एसिटिक, एसिटिक एसिड दे रखा है, 0.15 CH3CO दे रखा है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, कंसंट्रेशन दे रखी है हमें, which buffer component should be increased in concentration to which minimum value just start precipitation of MnS। अब देखो मैं MnS का बफर दे रखा है, मतलब फिक्स कंसंट्रेशन है, तो आपको बफर का कंसंट्रेशन तोड़ना पड़ेगा, तो एडिशन कुछ ना कुछ करना पड़ेगा H प्लस की कंसंट्रेशन को बढ़ाने के लिए। तो देखो यहाँ पर क्या होने वाला है, Mn प्लस टू मेरा H2S से रिएक्ट करेगा, यहाँ पर मेरे पास बनाएगा ये MnS, यहाँ पर मेरे पास बनाएगा ये 2H प्लस। यहाँ पर मेरे पास जो अगर मैं लिखूंगा प्रेसिपिटेशन को रोकने के लिए, प्रेसिपिटेशन कंपोनेंट को क्या करने के लिए, जस्ट मिनिमम वैल्यू तक स्टार्ट करने के लिए मेरे पास क्या होगा, ये मेरे पास हो जाएगा H प्लस का स्क्वायर जो है वो यहाँ पर मेरे पास Mn प्लस टू का कंपोनेंट और यहाँ पर मेरे पास H2S का कंपोनेंट आ जाएगा, लेस होना चाहिए मेरे पास किससे, K of H2S, K of H2S upon K of sorry KSP of MnS, ठीक है, KSP of MnS। इसका डिटेल डेरिवेशन मैं पीछे करा चुका हूं, KSP MnS, ठीक है। यहां पर अगर मैं देखूं बच्चों तो K मुझे दे रखा है H प्लस का कंसंट्रेशन कितना है, H प्लस का कंसंट्रेशन कितना है मेरे पास, यहां पर मेरे पास H प्लस का कंसंट्रेशन निकालना है मुझे, स्क्वायर 0.04 0.1, यहां से मेरे पास आ जाएगा कितना, लेस होना चाहिए कितना, लेस होना चाहिए कितना, यहाँ पर मेरे पास कितना रहेगा बच्चों, केएसपी दे रखा है ten to the power minus twenty one और ये two point five into ten to power minus तेरह, तो यहाँ पर देखो कितना रहेगा one upon ten to power minus twenty one और यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा कितना, केएसपी कितना है ढाई, two point five into ten to power minus thirteen. तो यहाँ से जो H प्लस का कंसंट्रेशन मेरे पास मिनिमम निकल कर आना चाहिए, कितना निकल कर आना चाहिए, four into ten to power minus six निकल कर आना चाहिए, इससे कम होना चाहिए तभी मेरे पास क्या होगा, मिनिमम पर प्रेसिपिटेशन स्टार्ट करना स्टार्ट होगा। अब मेरे पास देखो बफर में H प्लस का कंसंट्रेशन क्या है, बफर के अंदर H प्लस का कंसंट्रेशन क्या है, बफर के अंदर H प्लस का कंसंट्रेशन क्या है, तो मैं निकाल सकता हूँ बफर के अंदर H प्लस का कंसंट्रेशन क्या है। H प्लस का कंसंट्रेशन मेरे पास आ जाएगा कितना, H प्लस का कंसंट्रेशन मेरे पास आ जाएगा K into C H three C O H divided by C H three C O N A, ये आ जाएगा मेरे पास C H three C O N A. H plus की कंसंट्रेशन से बात करूंगा तो यहाँ से जो H प्लस की कंसंट्रेशन निकल कर आएगी कितनी निकल कर आएगी, जरा देखो वैल्यू पुट करो, two into ten to power minus five, C H three C O H का कंसंट्रेशन क्वेश्चन के अंदर कितना दे रखा है जीरो पॉइंट टू फाइव और यहाँ पर कितना दे रखा है जीरो पॉइंट वन फाइव, तो ये तो कट जाएगा, कितना हो जाएगा ये पच्चीस, पांच बार का आएगा तो पांच तीन, कितना हो जाएगा ये दस बटा तीन, तो three point three three into ten to power minus five. तो यहाँ तो कोई प्रेसिपिटेशन होगा ही नहीं, ये तो कम है वैल्यू, ये तो हमारे पास क्या है, इससे ज्यादा वैल्यू दे रखी है सॉरी, तो हमारे पास no no precipitation, no precipitation will be there, किसी तरह का प्रेसिपिटेशन नहीं होगा। तो हमारे पास क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। किसको बढ़ाना पड़ेगा, हमारे पास H प्लस की कंसंट्रेशन को हमें क्या करना पड़ेगा, four into ten to power minus six तक ले जाना पड़ेगा। Four into ten to power minus six चाहिए हमें कंसंट्रेशन, तो हमारे पास देखो कैसे करेंगे इसको सॉल्व। ये हो जाएगा हमारे पास four into ten to power minus six which is equals to कितना, विच इज इक्वल्स टू मेरे पास H प्लस का कंसंट्रेशन मेरे पास निकालना है मुझे, के मुझे पता है, के मुझे पता है two into ten to power minus five, C H three C O N A add करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, C H three C O N A add करना पड़ेगा। यहां पर कितना आएगा जीरो पॉइंट टू फाइव और यहां से C H three C O N A का concentration, C H three C O O N A का कंसंट्रेशन, यहां से C H three C O N A का कंसंट्रेशन कितना निकल कर आएगा मेरे बच्चों, C H three C O N A का कंसंट्रेशन जो निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा कितना, वन पॉइंट टू फाइव मोलर। ऐड करना पड़ेगा C H three C O O N A कितना, वन पॉइंट टू फाइव मोलर। तो मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा, मेरे पास आंसर सी आ जाएगा। क्या पूछा है, consider the solution of monoprotic weak acid having a dissociation constant K, what is the minimum value of concentration of C by K such that the concentration of undissociated acid can be equated with C with ten percent of limit error. Ten percent का लिमिट एरर दे रखा है, तो हमारे पास देखो एच ए टूटता कैसे है, एच ए टूटता है आपके पास एच प्लस और ए माइनस आयन के अंदर। यहाँ पर हमारे पास C one minus alpha, C alpha और सी अल्फा, तो यहाँ से अगर मैं के लिखूंगा, के लिखूंगा तो मेरे पास क्या रहेगा, C alpha square one minus alpha. मेरे पास अल्फा की जो रेंज होती है वो कहां से कहां तक हो सकता है, जीरो से वन तक हो सकता है, पर टेन परसेंट लिमिट एरर उसने अलाउ किया है, तो मेरे पास जो अल्फा की रेंज आएगी मेरे बच्चों, अगर मैं यहाँ से लिखूं इसको, इसको लिखूं तो यहाँ से मेरे पास सी बाई के जो आ जाएगा, सी बाई के कितना आ जाएगा मेरे पास one minus alpha upon alpha square. तो यहाँ से मेरे पास जो अल्फा की रेंज हो जाएगी जीरो पॉइंट जीरो से जीरो पॉइंट वन के बीच में हो जाएगी, जीरो से जीरो पॉइंट वन के बीच में हो जाएगी।
ठीक है ना। टेन परसेंट लिमिट एरर के लिए मेरे पास अल्फा कितना हो जाएगा, पॉइंट वन, तो यहाँ से मेरे पास अल्फा पॉइंट वन हो जाएगा, तो मेरे पास सी बाई के का वैल्यू कितना आ जाएगा, पॉइंट वन रख दीजिए यहाँ पर, तो यहाँ से वन माइनस कितना हो जाएगा ये वन माइनस पॉइंट वन, तो ये पॉइंट नाइन अपॉन पॉइंट वन का square, point one into point one, तो ये हो जाएगा, कट जाएगा, तो सी बाई के की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से नब्बे आ जाएगी। सी बाई के की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, नब्बे वैल्यू आ जाएगी। आसान सवाल था, पर इस तरह का क्वेश्चन भी आपके पास JEE Advanced में पूछा जा सकता है। अगला सवाल देखते हैं बच्चों, calculate the pH of the reaction in equilibrium in basic medium. सबसे पहले देखो डेल्टा जी दे रखा है, डेल्टा जी दे रखा है, तो डेल्टा जी देखते ही मुझे क्या याद आता है, डेल्टा जी देखते ही मुझे के याद आता है, डेल्टा जी देखते ही मुझे क्या याद है, किसकी याद आती है मुझे, के की याद आती है, किसकी याद आती है मुझे, के की याद आती है। चलिए इस रिएक्शन को अगर मैं बैलेंस कर लूं, इस रिएक्शन को अगर मैं बैलेंस कर लूं तो ये रिएक्शन देखो ऐसे बैलेंस होगी, three A two plus six O H minus, ये तो स्टैंडर्ड बैलेंस रिएक्शन हम लोग करते हैं डिस्प्रोपोर्शनेशन के अंदर, five A two sorry five A minus, five A minus. बड़ा आसान सवाल है ये, इस सवाल को ऑब्जर्व कर लोगे, विदाउट पेन चलाए सॉल्व कर सकते हो, पर कैलकुलेशन तो करनी ही पड़ेगी। एक सेकंड देना, five A minus A O three minus और इधर क्या रहेगा थ्री एच टू। इस रिएक्शन का सारे कंपोनेंट्स का डेल्टा जी दे रखा है, देखो यहाँ पर दे रखा है ए टू का, एच टू ओ का, delta G A O three minus का, आर की वैल्यू दे रखी है। तो यहाँ से अगर डेल्टा जी रिएक्शन को सॉल्व करोगे तो डेल्टा जी जो रिएक्शन निकल कर आता है वो निकल कर आता है one seventy two point five kilo joule per mole. Solve कर लेना, सारा वैल्यूज क्वेश्चन में ही गिवन है। डेल्टा जी रिएक्शन निकल कर आता है, डेल्टा जी कितना निकल कर आता है भाई one seventy two point five kilo joule per mole. अब यहां से इसका अगर मैं के डिफाइन करूं, कितना डिफाइन करूं, के डिफाइन करूं, तो के कितना आ जाएगा मेरे पास, के आ जाएगा मेरे पास ए की पावर माइनस की power five, A O three minus की पावर फाइव, एच टू को तो लेते नहीं अपन, और इधर कितना ओ एच माइनस की पावर छह, ये निकल कर आएगा, ओ एच माइनस की पावर छह निकल कर आएगा ना मेरे पास, ठीक है, ओ एच माइनस की पावर छह निकल कर आएगा। अब मुझे पता है डेल्टा जी रिएक्शन आ गया है, डेल्टा जी रिएक्शन आ गया है, तो डेल्टा जी रिएक्शन आ गया तो के आ जाएगा, डेल्टा जी रिएक्शन 172.5 नेगेटिव का is equals to minus two point three zero three twenty five by three, temperature three hundred, log के, यहां से केस के लिए सॉल्व करोगे तो के निकल कर जो आ रहा है टेन टू पावर थर्टी निकल कर आ रहा है। के कितना निकल कर आया है, टेन टू पावर थर्टी निकल कर आया, तो ten to power thirty is equals to कितना जीरो पॉइंट वन, ए की माइनस की कंसंट्रेशन कितनी दे रखी है जीरो पॉइंट वन की पावर पांच, और यहां से जीरो पॉइंट वन तो कितना हो जाएगा ये ten to power minus five, और यहां से ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन की पावर सिक्स। तो देखो यहां जरा सॉल्व करो इसको, ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन की पावर सिक्स, तो जरा ओ एच माइनस का कंसंट्रेशन निकालो यहां पर कितना आ रहा है, ओ एच माइनस का कंसंट्रेशन निकालो जरा कितना आ रहा है, ओ एच माइनस की power six is equals to ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा भाई ये हो जाएगा मेरे पास वन बाय टेन में, यानी ten to power minus five, ten to power minus six, ten to power minus six, यहां से मेरे पास आ जाएगा ten to power minus six और ten to power minus thirty six. तो OH माइनस की कंसंट्रेशन मेरे पास कितनी आ जाएगी, OH माइनस की कंसंट्रेशन मेरे पास आ जाएगी छह, छह, दस की घात माइनस छह, तो pOH कितना आ जाएगा मेरे पास छह, और pH कितना आ जाएगा मेरे पास आठ। तो इस रिएक्शन के लिए थर्मोडायनेमिक्स, इक्विलिब्रियम और पीएच सबको जोड़ दिया है। यही एडवांस का फंडा होता है, यही एडवांस की बातें होती हैं। Chemical equilibrium बहुत आसान टॉपिक है, बहुत इजीली आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। बने रहिए, जुड़े रहिए ALLENJEE तेजस के साथ में, ठीक है ना। आंसर आठ था, थैंक यू, ठीक है ना। तो मेहनत करते रहिए और जुड़े रहिए Tejas Series के साथ में अपने फंडामेंटल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए।